ऑन हो गया था। हेलो बच्चों, कैसे हो यार आप सभी लोग? तो आज जो हम लोग चैप्टर पढ़ने वाले हैं ना भाई, वो है हमारा last chapter of this term one. कोशिश करिएगा इस वीडियो को भाई एंड तक देखिएगा, इससे आपको जो फायदा मिलने वाला है मैं आपको खुद बता रहा हूँ। ओवरऑल एनसीईआरटी के एक एक पॉइंट ना हो जाएंगे यहाँ से कवर, और साथ ही साथ आपको सीखने को मिलेगा कुछ नए ट्रिक्स। तो अगर आप चाहते हो भाई कि ट्रिक्स भी सीख लो और आपका फायदा भी हो जाए तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। आपको इफेक्टिव लगता है तो लाइक कीजिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं यार, डिसलाइक का ऑप्शन तो वैसे यूट्यूब ने हटा दिया। चलो मुद्दे वाली बात करते हैं। आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं उस चैप्टर का नाम है भाई पी ब्लॉक, और वो भी क्लास ट्वेल्थ का। तो सारे बच्चों को मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं भाई, क्लास ट्वेल्थ में पी ब्लॉक वैसे स्टार्ट तो होता है भाई ग्रुप थर्टीन से लेके ग्रुप एटीन तक, बट हमें ग्रुप थर्टीन और ग्रुप फोर्टीन नहीं पढ़ना है क्योंकि वो क्लास इलेवेंथ में हमें ऑलरेडी पढ़ा दिया गया। तो दिक्कत क्या है? अरे भाई ये तो हमारा काम आसान हो गया, यानी हमें सिर्फ और सिर्फ कहां से पढ़ाई करनी है, ग्रुप फिफ्टीन से। बहुत अच्छी बात है। तो चलो हम ये सीख लें भाई कि ग्रुप फिफ्टीन में कौन-कौन से एलिमेंट आते हैं। बहुत अच्छी बात है कि हाँ भाई कम से कम हम एलिमेंट के नाम तो जान ही जाएं, कुछ नहीं आया चलो नाम सीख लिया। तो उसका नाम है भाई नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ। जो बच्चे इसको नहीं याद कर पाते हैं उसके लिए निमोनिक्स भी है, नेपाल, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया सब भिखारी। ओके, तो ये सब का मतलब यहाँ एंटीमनी है, एस बी मीन्स सब, ठीक है, तो सब भिखारी। तो आप नेपाल का मतलब नाइट्रोजन याद रखना, पाकिस्तान का मतलब क्या याद रखना भाई, फास्फोरस, ऑस्ट्रेलिया का मतलब आर्सेनिक, सब का मतलब एंटीमनी। भाई दिक्कत यह है कि एस बी इसका सिंबल है तो वही हमें याद रखना है। भिखारी मीन्स बिस्मथ। ओके, तो अगर ये सीखा अच्छा लगा, बहुत अच्छी बात है भाई। आगे भी बढ़ते हैं थोड़ा सा, अभी हंसी मजाक का टाइम नहीं है हमारे पास, बहुत जल्दी पेपर आने वाला है। तो चलो हम लोग बात करते हैं नाइट्रोजन और फास्फोरस हैं क्या। भाई नाइट्रोजन और फास्फोरस पहले मैं क्लियर कर दूं, इन सभी का जो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है स्पेशली ग्रुप फिफ्टीन का, वो होता है N S two N P three. But nitrogen और फास्फोरस होते हैं बाय, अ, नेचर, वो होते हैं नॉन मेटल। आर्सेनिक और एंटीमनी, आर्सेनिक और एंटीमनी होते हैं मेटलॉइड, और बिस्मथ होता है हमारा मेटल। द थिंग इज हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे करेंगे, मैं आपको खुद क्लियर कर रहा हूं। नोबल गैस के बारे में अगर आप जानते हो, बस याद रखना कि भाई हीलियम के बाद two S two two P three लिखा, वो किसका हो गया, नाइट्रोजन का। नियॉन के बाद टू के जगह अब three S two three P लिख दिया, वो हो गया फास्फोरस का। आर्गन के बाद अगर आपने four S two four P three लिख दिया, भाई वो हो गया आर्सेनिक का। ठीक है, थ्री डी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसलिए क्योंकि उसके बाद ही आता है, बट ठीक है ना यार, हम टर्म्स तो समझते जा रहे हैं ना। तो यही है इनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। मींस हर बार बस एन एक एक बढ़ता चला जाएगा, पहले टू है तो फिर थ्री हो जाएगा, फिर फोर हो जाएगा, फिर फाइव एंड देन सिक्स, इसी तरीके से ऑर्डर है। तो क्या बच्चों आपको इतनी बातें समझ में आ गई?
वेरी गुड अगर आपको इतनी बातें समझ में आ गई हैं तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं तो बैठा ही हूँ। अब मुद्दा आता है भाई एटॉमिक रेडियस, आयनाइजेशन एंथैल्पी। मैं आपको जनरल थोड़े से ट्रेंड्स बता दूँ, हो सकता है आपको हेल्प भी मिल जाए। जैसे मान लो हमने ना नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी, मैं सबके लिए क्लियर कर दूँ। आप जब नीचे जाओगे तो एटॉमिक रेडियस बढ़ेगा। सबसे पहला रीजन कोई आपसे पूछ लेना क्यों ऐसा क्यों भाई, तो क्या आपको मेरी आवाज़ सही आ रही है? हाँ, क्योंकि ये थोड़ा सा माइक ना खिसक गया। ठीक है, तो माइक भैया गुस्सा हो नहीं यार, पास में ही रहो। तो हम क्या बोल रहे हैं भाई, हम बात कर रहे हैं about nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, इन सब में भैया किसकी सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा इसमें किसकी एटॉमिक साइज होगी, तो जो नीचे वाला है। कारण नंबर ऑफ शेल भैया नीचे जाते जाते क्या होता है, बढ़ जाता है। बट आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा, मैंने नोट्स में लिखा है कि इनमें आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ में बहुत छोटा चेंज दिखता है, मतलब बढ़ता है नो डाउट, लेकिन इतना बड़ा चेंज देखने को नहीं मिलेगा जो हम एक्सपेक्ट करके बैठे थे। दिक्कत क्या है कि भाई अगर उतना बड़ा नहीं दिख रहा है तो ये क्यों हो रहा है? इसके पीछे जो मेन कारण है बेटा वो क्या है, poor shielding effect of D and F orbital. अभी आप ना इस चीज में बिल्कुल कंफ्यूज मत हो कि ये पुअर शील्डिंग है क्या। अच्छा आप खुद सोचो, जैसे मान लो ये न्यूक्लियस था, न्यूक्लियस ना इलेक्ट्रॉन को खींच रहा था, यहाँ पर ना इन दोनों के बीच में रिपल्शन हुआ और ये रिपल्शन इतना अच्छा हो गया कि इसका अट्रैक्शन कमजोर हो गया। नहीं समझे? जैसे मान लो भाई ये आप हो, ठीक है, और इसके पीछे आपका दोस्त है, ठीक है, और यहाँ पे गुंडे हैं, मारने वाले हैं, ठीक है, आपके दोस्त को, लेकिन आप इतना मार खा गए कि वो भाग गया उतने देर में। तो भैया मतलब उससे इनका युद्ध हो सकता है थोड़ा कम हो, बचने की उम्मीद इस बेचारे की ज़्यादा हो, तो यानी इस पे अट्रैक्शन धीरे धीरे क्या होने लगता है, कम। बट मैं आपको क्लियर कर दूं, जैसे जैसे, मेरी बात ध्यान सुनिएगा, जैसे जैसे सबशेल्स बढ़ते जाते हैं ना, शील्डिंग इफेक्ट कमज़ोर होने लगता है। यानी सबसे तगड़ा शील्डिंग मतलब रिपल्शन एस में होगा, और उसके बाद पी में, उससे भी कमज़ोर डी में, सबसे कमज़ोर भैया एफ में। अब मेरी बात समझना भाई, अगर ना रिपल्शन कम हुआ, मेरी बात ध्यान से समझना, अगर रिपल्शन ना कम हुआ तो न्यूक्लियस खींच लेगा, और अगर न्यूक्लियस खींच लेगा तो जो एक्सपेक्टेड एटॉमिक साइज होने वाली थी वो नहीं होगी। इसीलिए पुअर शील्डिंग इफेक्ट का मतलब क्या है वो आप समझ गए होंगे। शादी माहौल वाला टाइम है, ये बैकग्राउंड की आवाज़ें आपको रेगुलर आएंगी। मैं इसके लिए भैया आपको जो सजेस्ट करने वाला हूँ, ये माइक तो कसम से यार मुझे लग रहा है इसको पटक के मारना पड़ेगा माइक को। चलो कोई नहीं, ठीक है, तो मैं माइक को पहले एडजस्ट कर लूँ। ऑलमोस्ट है माइक हमारा एडजस्टेड। Let me check.
अब तो आई थिंक परफेक्ट है, ठीक है, घंटी बज रहा है। <laughs> अब मैं आपको क्या कह रहा हूँ, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा कि ये टॉप टू बॉटम में भैया एटॉमिक साइज बढ़ेगा, बट यहाँ पर, यहाँ वाले टर्म में याद रखिएगा स्मॉल होगा। हो सकता है आपके एग्जाम में ऐसे ही ऑप्शनल में पूछ ले ड्यू टू दिस, तो ड्यू टू बता देना भाई पुअर शील्डिंग इफेक्ट। अब आता है आयनाइजेशन एंथैल्पी। मैं क्लियर कर दूं, सबसे ज्यादा आयनाइजेशन एंथैल्पी जो ऊपर एलिमेंट है उसकी होगी। क्यों? क्योंकि भाई न्यूक्लियस से ना बिल्कुल पास है, जितना वो न्यूक्लियस के पास होगा ना उतना ज्यादा आपको एनर्जी देना पड़ेगा इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए। कोई आपसे ये बात पूछे कि ग्रुप 14 और ग्रुप 16 के कंपैरिजन में सेम पीरियड में मान लो एलिमेंट है, सेम पीरियड में एलिमेंट है, मान लो कार्बन है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, नाइट्रोजन 15 ग्रुप का, कार्बन 14 ग्रुप का और ऑक्सीजन 16 ग्रुप का। आपसे कोई पूछे कि इनमें से सबसे ज्यादा आयनाइजेशन एनर्जी किसकी होगी, मैं पहले ही कह दे रहा हूँ ग्रुप 15 बोलना। कोई पूछे क्यों? क्योंकि पी के ऑर्बिटल ना इसमें हाफ फिल्ड है। अगर पी के भैया ऑर्बिटल ना हाफ फिल्ड भी होंगे तो भी दिमाग लगा लेना बाबू भैया कि अगर वो हाफ फिल्ड हैं तब भी भैया वो क्या है, स्टेबल हैं, तब भी वो क्या है भाई, स्टेबल है। और स्टेबल से आप इतनी आसानी से इलेक्ट्रॉन नहीं निकाल सकते हो, ये आप सभी बच्चों को याद रहना चाहिए। तो देखो मैंने नोट्स में इसीलिए लिखा है कि as compare to group 14 and 16 ionization enthalpy of group 15 is more cause it is half filled and shows extra stability. ठीक है, होपफुली आपको ये समझ में आया। टॉप टू बॉटम में भाई आयनाइजेशन एंथैल्पी घटेगा, ग्रुप 14 और 16 के कंपैरिजन में ग्रुप 15 की आयनाइजेशन एंथैल्पी ज्यादा होगी। नेक्स्ट टाइम हमारा आता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। मैं क्लियर कर दूं, टॉप टू बॉटम जाते वक्त जैसे आयनाइजेशन एंथैल्पी घटा वैसे ये भी घटेगा। मेटालिक कैरेक्टर बट बढ़ता है। अभी आपको याद होगा nitrogen non metal, phosphorus non metal, arsenic और एंटीमनी मेटलॉइड और बिस्मथ पूरा मेटल, यानी नीचे जब जाओगे तो भैया मेटालिक कैरेक्टर आपको क्या दिख, बढ़ता हुआ दिख रहा है। ठीक है, नेक्स्ट टर्म हमारा आता है नाइट्रोजन की फिजिकल प्रॉपर्टी या किसी की भी फिजिकल प्रॉपर्टी। नाइट्रोजन याद रखना भाई होता है गैस स्टेट में, बाकी सब के सब होते हैं पॉलीएटॉमिक। ध्यान से समझना, सोचो नाइट्रोजन एन टू फॉर्म में होगा, बाकी सब पॉलीएटॉमिक मतलब P four, A S four, S E four इसी फॉर्म में रहेंगे। तो अगर भैया वो एक से ज़्यादा एटम, दो से ज़्यादा एटम हैं, तो जनरल, अ, टर्म्स में अगर मैं आपसे बोलूँ ना, तो भैया अगर ज़्यादा एटम होंगे तो उनकी एटॉमिसिटी भी ज़्यादा होगी, अगर एटॉमिसिटी ज़्यादा होगी तो उनकी मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगी भैया, ज़्यादा। यही कारण है कि बॉइलिंग पॉइंट जो होता है टॉप टू बॉटम जाते जाते क्या होता है, बढ़ता है। एक तो कारण है कि मॉलिक्यूलर मास बढ़ना, और दूसरा कारण क्या है भैया, इनके बीच में एटॉमिसिटी का भी गैप होना। अब देखो मैंने यहां पे लिखा है मेल्टिंग पॉइंट आर्सेनिक तक बढ़ेगा, लेकिन एंटीमनी और बिस्मथ में आपको क्या दिखेगा, घटता हुआ। कारण इतनी बड़ी एटॉमिक साइज हो जाती है ना, इतनी ज्यादा बड़ी एटॉमिक साइज हो जाती है कि एटम एटम एक दूसरे को अट्रैक्ट भी नहीं कर पाते हैं। अब सोचो एटम एटम जब एक दूसरे को अट्रैक्ट ही नहीं कर पाएंगे तो क्या इजीली मेल्ट नहीं हो जाएगा? हो जाएगा।
ये याद रखना भाई। अब देखो मैंने यहाँ पे लिखा है नाइट्रोजन एक्सेप्ट नाइट्रोजन सब एलोट्रॉपी शो करेंगे। एलोट्रॉपी का मतलब क्या होता है, ये भी बड़ा सवाल है। ऐसे पर्टिकुलर टर्म्स जिसमें उनकी फिजिकल प्रॉपर्टी आपको अलग-अलग दिखे बट केमिकल प्रॉपर्टीज क्या हो सेम, तो वो कहलाता है उनका एलोट्रॉपी। अब मुद्दा नाइट्रोजन, एक क्वेश्चन है, nitrogen exist as diatomic molecule while phosphorus exist as tetraatomic molecule, क्यों? जैसे मैंने बोला ना एटॉमिसिटी भाई फास्फोरस इन सबकी ज्यादा होती है, कोई आपसे ये पूछ ले क्यों, तो भैया नाइट्रोजन ज्यादा एटमों से इसलिए भी नहीं मिल पाता है क्योंकि उनके बीच में बनता है पी पाई पी पाई की मल्टीपल बॉन्डिंग। क्या बनता है भाई? पी पाई पी पाई, यानी घुमा फिरा के ये कहना चाह रहा है कि देखो भैया ओवरलैपिंग तो दो ही एटम के बीच में हो पाएगा, अगर दो ही एटम के बीच में हो पाएगा तो ज्यादा उम्मीद लगा के मत बैठो, इसीलिए भाई साहब ये डायटोमिक होता है। लेकिन फॉस्फोरस में पी पाई पी पाई ओवरलैपिंग नहीं होती है, यानी पी पाई डी पाई या कुछ भी ऐसी ओवरलैपिंग भाई जो इफेक्टिव हो उनके लिए, ठीक है, स्पेशली सिंगल बॉन्ड वो इसीलिए बनाते भी हैं फॉस्फोरस, क्यों? क्योंकि उनमें P pi P pi multiple bond तो होता नहीं है, तो इजीली वो सिंगल बॉन्ड बनाओ ना कि भैया एटॉमिसिटी उनकी क्या होती है, बढ़ जाती है, ठीक है। तो ये टर्म्स के बाद एक और क्वेश्चन है, nitrogen is gas at room temperature while phosphorus is solid at room temperature. पुराना जो क्वेश्चन था ना उसी का जवाब इसमें है। नाइट्रोजन डायटोमिक होता है बट फॉस्फोरस टेट्राएटॉमिक होता है। भैया एटॉमिसिटी जब बढ़ेगी, याद रखिएगा आप, उनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी बढ़ता चला जाएगा। ज्यादा एटम ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जब ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा ना भाई तो याद रखना वो सॉलिड स्टेट या लिक्विड स्टेट में होंगे, गैस में नहीं होंगे। यही मैंने यहाँ पे लिखा भी है, याद रखो जब एटॉमिसिटी बढ़ेगी तो स्टेट में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ने लगेगा। यह कारण है कि नाइट्रोजन की एटॉमिसिटी 2 होने की वजह से गैस स्टेट में है, देखो गैस स्टेट में है, एंड फॉस्फोरस होने की वजह से एटॉमिसिटी 4 होने की वजह से सॉलिड स्टेट में है। बताओ कितना बढ़िया टर्म लिख दिया भाई मैंने। अब नेक्स्ट टर्म आता है हमारा chemical properties, oxidation state of nitrogen family. ध्यान से समझना, नाइट्रोजन फैमिली का जो ऑक्सीडेशन स्टेट है, जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या था भाई, N S two N P three, यानी इससे हमको समझ में आ गया, या तो भैया पी तीन इलेक्ट्रॉन ले लेगा, या तीन इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दे, या पाँचों इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दे। भाई अगर तीन इलेक्ट्रॉन लेगा तो ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस थ्री, तीन इलेक्ट्रॉन दे दिया प्लस थ्री, पाँचों दे दिया प्लस फाइव। अब मैं क्लियर कर दूँ, माइनस थ्री तो नीचे जाते जाते घटेगा। पूछो क्यों? कारण है भाई, आप माइनस थ्री किन के लिए होता है? जनरली नॉन मेटल्स के लिए, और नीचे जाते वक्त तो मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ रही है, तो मतलब भैया टॉप टू बॉटम जाते वक्त माइनस थ्री का ऑक्सीडेशन स्टेट कंफर्म घटेगा, प्लस थ्री कंफर्म बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि भैया डोनेटिंग टेंडेंसी नीचे जाते जाते बढ़ रही है। सवाल ये है, बहुत बड़ा सवाल है कि अगर भैया डोनेटिंग टेंडेंसी बढ़ रही है तो प्लस फाइव क्यों नहीं हुआ? आपको मैं एक चीज क्लियर कर दूँ, पुअर शील्डिंग इफेक्ट होने की वजह से, वर्डिंग है ये, पुअर शील्डिंग इफेक्ट होने की वजह से एस के इलेक्ट्रॉन तो पूरा खिंचा गया न्यूक्लियस की तरफ, मतलब एस वाला मजबूर नीचे जाते जाते ना एकदम मजबूर होने लगता है। क्यों? क्योंकि आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कभी भी करना, मैं खुद आपको बोल रहा हूँ, आप उसमें देखोगे डी यू के सबशेल भी आ जाते हैं एस से पहले, एस के सॉरी एस के बाद, यानी ये डी आया पुअर शील्डिंग, डी तो खिंचाई करेगा, एस ओ खिंचाने लगेगा, तो मतलब ये एस ना खिंचा जाता है। इसी को मैं अपने भाषा में बोलूं तो यह है इनर्ट पेयर इफेक्ट। तो प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट घटने लगता है, इसको हम लोग बोलते हैं भाई inert pair effect. Inert pair effect क्या होता है, देखो मैंने डेफिनेशन लिखा है इसका कि ability of N S two electron, N S two electron का पार्टिसिपेशन घटने लगे जब on moving down the group due to poor shielding effect of inert D and F electron. इनके वजह से, डी और एफ इलेक्ट्रॉन के वजह से, inert D and F electron की वजह से अगर एन एस वाला, एस वाले सबशेल के इलेक्ट्रॉन का पार्टिसिपेशन खत्म होने लगे, उसी को हम लोग बोलते हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट। अभी देखो मैंने कहा था N S two N P three पांचों इलेक्ट्रॉन इसमें से निकल जाए, अब भैया एस जैबे नहीं कर रहा है, एस जैबे नहीं कर रहा है, तो भैया कौन जाएगा, सिर्फ तीन ही इलेक्ट्रॉन, मतलब प्लस थ्री तो बढ़ेगा लेकिन प्लस फाइव नहीं बढ़ पाएगा। किस लिए? वही इनर्ट पेयर इफेक्ट के वजह से। होपफुली आप ये चीजें तो समझ गए। अब नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन स्टेट भाई देखो सब होता है, सही बताऊं तो minus three plus one plus two plus, लेकिन ये जो है ना सही मायने में ये जब ऑक्सीजन से जुड़ेगा तब कंफर्म आ जाएगा, ये भी ऑक्सीजन के साथ जुड़ेगा आ जाएगा, लेकिन और कहीं पे मत लगा देना भाई, फ्लोरीन से जोड़ दो, एन एफ थ्री बना दो तो भी पॉसिबल है, हर जगह मत जोड़ देना प्लीज। फॉस्फोरस के लिए ये इतना ऑक्सीडेशन स्टेट जेन्युइन है, आपको दिखता रहेगा कहीं ना कहीं। नेक्स्ट टर्म पे हम लोग आते हैं कोवलेंसी। देखो नाइट्रोजन की कोवलेंसी असल में फोर होती है, कई बच्चे सोचे सर कैसे, तीन तो भैया नॉर्मल कोवेलेंट वाला, चौथे में एक इलेक्ट्रॉन कोऑर्डिनेट दूसरे को होता है, इस वजह से उनकी कोवलेंसी कितनी बताती है भाई फोर। फॉस्फोरस और अदर मेंबर्स की वैलेंसी मैक्सिमम मैंने लिख दिया भाई, देखो मैक्सिमम कोवलेंसी तो सिक्स भी हो सकती है, ठीक है, मतलब फाइव आप समझ लो, सिक्स अगर वो पी एफ सिक्स माइनस हो गया तब, ठीक है, तो ये भी एक टर्म है भाई जो आपको याद रखना है। इसके बाद टर्म आता है एनोमलस प्रॉपर्टी ऑफ नाइट्रोजन। याद रखना क्या क्या ऐसी खामियां हैं इनमें जिसके वजह से भैया ये इतना ज्यादा कंपाउंड वंपाउंड नहीं बना पाता। तो सबसे पहला टर्म नाइट्रोजन की आयनाइजेशन एंथैल्पी भैया बहुत ज्यादा होती है। नाइट्रोजन के पास कोई डी ऑर्बिटल नहीं होता है क्योंकि two S two two P three ही है और उसमें टू डी का कोई नामो निशान नहीं है, यानी इनके पास डी ऑर्बिटल भी नहीं है, दिक्कत यही है। तो अगर डी ऑर्बिटल भी नहीं है तब तो भैया इजीली पार्टिसिपेट भी नहीं कर सकता है, वही जो फाइव या प्लस थ्री वाला आप लोग सोच रहे थे। स्मॉल साइज है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इतनी ज़्यादा है कि इलेक्ट्रॉन डोनेट करने से अच्छा खींच लेगा किसी का। P pi P pi multiple bond भी बनाता है, मतलब खुद से जुड़ भी जाता है। यही रीजन है ना ये डायटोमिक इन नेचर होता है। तो ये सारे इनके अलग व्यवहार के वजह से नाइट्रोजन अपने ग्रुप में ही अलग तरीके से बिहेव करता है।
देखो लिखा है मैंने, लेकिन बाकी तो पी पाई डी पाई या D pi D pi multiple bond बनाते हैं। अब सवाल, N two is inert at room temperature, कोई आपसे पूछे कि एन टू इनर्ट है, किसी से रिएक्ट नहीं करता, काहे की भैया वो ट्रिपल बॉन्ड बनाया है, इतनी आसानी से उनका बॉन्ड भी नहीं टूटेगा। आप सोचो जब इनका बॉन्ड तोड़ पाओगे तब तो रिएक्ट करेगा। तो जब N2 यानी N triple bond N में आप तीनों बॉन्ड को तोड़ लोगे तब जाके तो वो रिएक्ट करेगा। और भैया हम कह रहे हैं बॉन्ड भी नहीं टूटेगा इतनी आसानी से, तोड़ने के लिए आपको बहुत ज़्यादा हीट देना पड़ेगा। तो ये नॉर्मली रूम टेम्परेचर पर तो इनर्ट है, रिएक्ट वेक्ट नहीं करने वाला। बट अगर आप चाह रहे हो कि नहीं रिएक्ट करवाएंगे तो रिएक्ट करवाने के लिए आपको देना पड़ेगा बहुत ज़्यादा टेम्परेचर। याद रखना ट्रिपल बॉन्ड में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, यानी इनकी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या होगी भैया, बहुत ज़्यादा। लेकिन N और N का अगर मान लो सिंगल बॉन्ड बनाओ ना, तो याद रखना ट्रिपल बॉन्ड की बात नहीं की, N और N का सिंगल बॉन्ड बना है तो वो P और P यानी फॉस्फोरस के बॉन्ड से भी क्या होता है, वीक होता है। इसी वजह से N और N का सिंगल बॉन्ड बन भी नहीं करता है, जब भी बनेगा तो ट्रिपल बॉन्ड बनेगा। क्लियर? इसीलिए इनकी कैटिनेशन टेंडेंसी क्या होती है भैया, नाइट्रोजन की बहुत कम होती है। अब मुद्दा आता है रिएक्टिविटी विद हाइड्रोजन। बच्चों देखो रिएक्टिविटी विद हाइड्रोजन में अगर मैं बात करूं मच्छर की चाचा का, हाँ तो हम लोग बात कर रहे हैं, मच्छर खाते रहते हैं ऐसे ही। मुद्दा रिएक्टिविटी विद हाइड्रोजन, भाई हाइड्रोजन रिएक्ट कब करेगा, नहीं करेगा, जो भी टर्म है, लेकिन उससे पहले बनाएगा क्या? जैसे मान लो नाइट्रोजन हाइड्रोजन से मिले तो क्या बनेगा, एन एच थ्री, फॉस्फोरस से मिले तो पी एच थ्री। ऐसा कैसे हुआ? क्योंकि भाई इन लोगों की वैलेंसी होती है थ्री और हाइड्रोजन की वैलेंसी होती है वन, तो सोचो नाइट्रोजन की वैलेंसी थ्री, हाइड्रोजन की वैलेंसी वन, इंटरचेंज मार दो, क्या बना एन एच थ्री। तो यानी ये सब के सब ई एच थ्री, यहाँ ई के जगह आप नाइट्रोजन रख लो, फॉस्फोरस रख लो, आर्सेनिक रख लो, एंटीमनी कुछ भी रख लो, बनाओ कंपाउंड। ठीक है, ये चीज़ें I hope आप सभी बच्चों को क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट टर्म हमारा क्या आता है भाई, देखो एक छोटा सा टर्म मैं आपको पहले क्लियर कर दूं। ये मान लो एन एच थ्री है, ये पी एच थ्री है। कई बच्चे सोच रहे हैं सर इतना दूर का है बना रहे हैं, दिख भी नहीं कर हमको। ए एस एच थ्री है, अभी एच लिखा है, एच थ्री मान लो उसको। इसका मतलब ये है कि जब इन एटमों की साइज बढ़ेगी, याद रखना भाई साइज बढ़ेगी, बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगा ऑटोमेटिकली भैया बढ़ जाएगा। जब बॉन्ड लेंथ, आप सोचो बॉन्ड लेंथ बड़ा हो गया, आप इसको आसानी से तोड़ पाओगे या पास है इसको आसानी से तोड़ पाओगे? भैया जो दूर है उसको आसानी से तोड़ लेंगे। यानी अगर आपसे कोई पूछे कि कौन हीट करने पे भी स्टेबल रहेगा, तो जिसका बॉन्ड लेंथ वह छोटा रहेगा वो ज़्यादा स्टेबल होगा, और जिसका बॉन्ड लेंथ वह ज़्यादा होगा वो बहुत कम स्टेबल होगा। इसीलिए थर्मल स्टेबिलिटी में जिस एटम की साइज छोटी होती है उसका हाइड्राइड थर्मली ज़्यादा स्टेबल होता है। देखो यही टर्म बना दिया इसीलिए।
ठीक है, बैकग्राउंड आवाज आप लोगों को आ रही होंगी शादी, it's okay, सुनते रहो, कोई बात नहीं। मुद्दा समझ में आया कि नहीं? नेक्स्ट टर्म है रिड्यूसिंग नेचर। अच्छा मैं आपसे पूछूं, रिड्यूसिंग का मतलब क्या? दूसरे को रिड्यूस करना। आप ईमानदारी से बताओ रिड्यूसिंग का मतलब क्या होता है? Addition of hydrogen. Addition of hydrogen कब होगा? जब यहां से हाइड्रोजन निकले तो दूसरे को रिड्यूस करना, खुद को ऑक्सीडाइज, यानी हमको अपने अंदर से हाइड्रोजन निकालना है। तो कब हाइड्रोजन निकलेगा आसानी से? जब ये बॉन्ड होगा या जब ये बॉन्ड होगा? भैया जब दूर बॉन्ड होगा ना तब बहुत आसानी से बॉन्ड टूट जाएगा। यानी जैसे जैसे एटम की साइज बढ़ती जाएगी, देखो जैसे जैसे एटम की साइज बढ़ती गई, रिड्यूसिंग नेचर क्या होता है भैया? बढ़ते चला गया। यही टर्म है। जितना कम स्टेबल उतनी आसानी से हाइड्रोजन निकलेगा, उतना आसानी से दूसरे को क्या करेगा? रिड्यूस। देखो लिखा है मैंने, एकदम सेम छाप दिया है, जो बोला है लिख दिया है, तो परेशान भी नहीं होना है कि ऐसा नहीं कुछ खतरनाक बोलेंगे, एकदम नो टेंशन के साथ बिंदास इस चीज को देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। नेक्स्ट टर्म हमारा आता है भाई एसिडिक कैरेक्टर। क्या आता है भाई? Acidic character. ईमानदारी से एसिडिक का मतलब H plus निकले, H plus से पहले H निकले, H कब आसानी से निकलेगा? वही सेम लाइन रिड्यूसिंग वाला, मतलब जिसमें बॉन्ड लेंथ दूर, जिसमें बॉन्ड लेंथ भैया क्या दूर, उसमें H बहुत आसानी से निकलेगा। और जब भाई आसानी से निकलेगा तो एसिडिक कैरेक्टर भी अच्छा दिखेगा। इसका मतलब ये है कि भैया इनका एसिडिक कैरेक्टर में अगर कोई पूछे किसका सबसे ज़्यादा, तो इसका। बेसिक पूछे तो उल्टा कर दूं, मतलब इसका सबसे ज़्यादा बेसिक और इसका सबसे ज़्यादा एसिडिक। समझ में आ गया? Very good. तो अब भाई लोग हम लोग बढ़ने वाले हैं आगे की तरफ। देखो अब बॉन्ड एंगल की बात कर रहे हैं। मेरा सजेशन है आप सभी बच्चों को, बॉन्ड एंगल में याद रखना जिसमें एलिमेंट जो सेंटर वाला एलिमेंट है, क्योंकि जुड़े तो सब में हाइड्रोजन ही है, जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा याद रखना भाई उसका सबसे ज्यादा बॉन्ड एंगल होगा। ये सब रट्टा मार लो भाई कि सेंट्रल एटम, बगल वाले तो सब सेम है, सेंट्रल एटम जिसमें, जिसमें ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा याद क्या रखना भैया, उसका बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा होगा। कोई दिक्कत कोई परेशानी भाई बोल दिया करो, दिक्कत ना होने पाए। नेक्स्ट है रिएक्शन विद ऑक्सीजन। मैं क्लियर कर दूं, दो तरह के बनते हैं, एक बनता है ई टू ओ थ्री, एक बनता है E two O five. Clearly ये बात बता दूं, नॉन मेटल ऑक्साइड और metal oxide. Non metal oxide भाई एसिड होता है, मेटल ऑक्साइड क्या होता है? बेस। तो यानी टॉप टू बॉटम जाते वक्त तो एसिडिक कैरेक्टर घटेगा, क्योंकि सब क्या बनाएंगे, ऊपर वाले एसिड नीचे वाले बेस बनते जाएंगे। कई बच्चे सोच रहे हैं कैसे, अरे भैया मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था नाइट्रोजन नॉन मेटल है, phosphorus non metal, but arsenic और एंटीमनी क्या है, मेटलॉइड। ये आर्सेनिक और एंटीमनी क्या है, मेटलॉइड। तो इनका ऑक्साइड क्या होगा, बेसिक कैरेक्टर या एम्फोटेरिक कैरेक्टर शो करने लगेगा। यानी टॉप टू बॉटम जाते वक्त एसिडिक कैरेक्टर क्या होगा, घटेगा। लेकिन अगर कोई आपसे पूछ ले कि ई टू ओ थ्री और ई टू ओ फाइव में किसका एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा होगा, ये बात मैं आपको खुद बोल रहा हूँ, ई टू ओ थ्री का एसिडिक कैरेक्टर क्या होगा भैया, सबसे ज्यादा होगा। एसिडिक, बेसिक नहीं, एसिडिक कैरेक्टर क्या होगा, सबसे ज्यादा होगा अगर आप दो में कंपेयर कर रहे हो तब, ठीक है। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट रिएक्शन विद हैलोजन। तो देखो वैलेंसी तो याद हो गया, ई एक्स थ्री और ई एक्स फाइव बनेगा वैलेंसी के हिसाब से, क्योंकि थ्री और फाइव दो ही बनते थे। मुद्दा ये है कि नाइट्रोजन पेंटाहैलाइड नहीं बताएगा, बनाएगा, कारण उसके बाद डी ऑर्बिटल है ही नहीं। जब भैया आपके पास डी ऑर्बिटल है नहीं तो आप वो पाँच इलेक्ट्रॉन लाओगे कहाँ से, इसीलिए नाइट्रोजन एन एक्स फाइव नहीं बना पाता है। ई एक्स फाइव याद रखिएगा ज़्यादा कोवेलेंट होता है as compare to E X three. मान लो एक पी सी एल थ्री दिया है, पी सी एल फाइव आपको इधर दे दिया मैंने पी सी एल फाइव और इधर दे दिया पी सी एल थ्री। आप में से कोई भी ये बच्चा सवाल कर तो सकता है कि सर इन दोनों में कौन ज़्यादा कोवेलेंट होगा, तो फजान रूल याद है भैया, अगर फजान रूल याद होगा तो उसमें आपने ये भी पढ़ा होगा कि भैया small size of cation large size of anion, तो भैया जब ज़्यादा एनायन होंगे तो साइजो तो ज़्यादा हो जाएगा, तो इसीलिए इनमें कोवेलेंट कैरेक्टर क्या दिखेगा आपको ज़्यादा, और इनमें क्या दिखेगा कम। अब याद रखिएगा अगर आपसे कोई पूछे ना हैलाइड में, तो सिर्फ एन एफ थ्री जो है वो स्टेबल है, बाकी किसी भी केस में, मतलब नाइट्रोजन की बात कर रहा हूँ, बाकी किसी भी केस में नाइट्रोजन स्टेबल नहीं है। नेक्स्ट मुद्दा रिएक्शन विद मेटल, क्लियरली बता दूँ वो बनाते हैं मेटल नाइट्राइड। वैलेंसी का खेल इसमें भाई बहुत ज़्यादा है। जैसे अगर मान लो आपको याद है कैल्शियम की वैलेंसी टू है, नाइट्रोजन की वैलेंसी थ्री, प्लीज इंटरचेंज करना मत भूलना भाई। तो कैल्शियम को मिल जाएगा तीन और नाइट्रोजन को मिल जाएगा टू। देखो यही मैंने यहाँ पे करके आपको समझाया। कैल्शियम की वैलेंसी कितनी भैया टू, नाइट्रोजन की वैलेंसी कितनी भैया थ्री, एक्सचेंज करो देखो क्या बना। अरे भाई यहाँ टू लिखना था सॉरी। तो सी ए थ्री एन टू वही कंपाउंड बन गया। तो मतलब आपको ये भी सोचने की जरूरत नहीं कि क्या क्या बन रहा है, कैसे बन रहा है। फिर नेक्स्ट मुद्दा आता है हमारा भाई, लो भाई नेक्स्ट मुद्दा हमारा आता है डाइनाइट्रोजन। मैं क्लियरली बोल दूँ डाइनाइट्रोजन आप कैसे प्रिपेयर करोगे, तो करना क्या है, पहले ये इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन है, पहले इनका क्या कर दो भाई लिक्विफैक्शन करो और उसके बाद फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। लिक्विफैक्शन में क्या होंगे, सारे गैसेस लिक्विफाई हो जाएँगे। फिर फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करो। क्लियरली बता दूँ कि बॉइलिंग पॉइंट जो होता है नाइट्रोजन का वो होता है 77.2 केल्विन और ऑक्सीजन का इतना। पहले यही वेपर बन जाएगा, दूसरे वाले कंटेनर में इकट्ठा हो जाएगा। अब हम लोग आते हैं बच्चा लोग नेक्स्ट पॉइंट पे, लैबोरेटरी प्रिपरेशन। याद रखना तीन मेथड याद रखना है जिसमें नाइट्रोजन निकालना है, बाकी में बचा हुआ प्रोडक्ट निकालना है। N H four N O two, N H four two C R two O seven, ठीक है। मुद्दा यह है, मैंने कहा पहले नाइट्रोजन निकालो, तो पहले हमने दोनों में नाइट्रोजन निकाला, बड़ी खुशी खुशी नाइट्रोजन निकाला। अब उम्मीद लगा कि वाटर भी निकल सकता है, वाटर भी निकाल दिया। अब क्या उम्मीद बचा भाई, अब जो भी बचा हुआ वाटर वाटर के बाद जो बच रहा हो वो क्या होगा आपका अलग प्रोडक्ट है। जैसे इसमें कोई उम्मीद में नहीं है, N H four NO2, तो दो एन मिलके N2 बन गए और चार हाइड्रोजन दो ऑक्सीजन है तो टू एच टू बन जाएगा, निकल गया पूरा। लेकिन इसमें उम्मीद है, इसमें एन एच फोर दो बार है तो मान लो एन एच फोर फिर एन एच फोर, तो ये दोनों मिलके बन गए एन टू, और ये आठ हैं यानी कम से कम फोर एच टू बना, अभी भी तीन ऑक्सीजन बचा हुआ है, तो बनाएगा कि या ये C R two O three एक प्रोडक्ट बना लेगा। ये भी प्रोडक्ट है, ये आपको याद रखना है, कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं भाई। फिर आता है एजाइड, मैं क्लियर कर दूं, azide, sodium azide, barium azide. Azide में जो एन थ्री है ना, उस पर जो चार्ज होता है वो याद रखना भाई, एन थ्री पे होता है माइनस। अब एजाइड को जब भी आप हीट करोगे, याद रखना सिंपली हीट करोगे, तो पूरे के पूरे जो नाइट्रोजन मॉलिक्यूल है ना वो निकल जाएंगे अलग, तो यानी एन टू तो बनेगा। अब आप इसको बैलेंस कर लेना अपने हिसाब से, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब नेक्स्ट मुद्दा प्रॉपर्टीज ऑफ नाइट्रोजन, भाई डाइनाइट्रोजन तो ये होते हैं colourless, odourless, tasteless, non toxic, कुछ भी नहीं, इनर्ट भी होते हैं, मतलब रिएक्ट नहीं करेंगे। लेकिन जब मान लो आप टेम्परेचर बढ़ाने लगो, ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ाने पे वो मेटल नाइट्राइड बनाने लगते हैं, नॉन मेटल से कोवेलेंट नाइट्राइड बनाने लगते हैं। जैसे इसी का एग्जाम्पल ले लो भाई, एमोनिया का ही, तो देखो N two O three S two इतने टेम्परेचर पे कैटलिस्ट वैटलिस्ट भी यूज़ होता है, अभी आगे आएगा, ठीक है। तो उससे क्या बन जाएगा एमोनिया, या एन टू और ओ टू को दो हज़ार केल्विन पे हीट कर दो तो क्या बन जाएगा एन ओ, नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड, ठीक है। तो ये भी टर्म है जो याद रखना है। अब यूजेस की बात करूं तो लिक्विड नाइट्रोजन मतलब स्पेशली डाई नाइट्रोजन, वो as a refrigerant, manufacture of ammonia, इन सब में यूजेस होते हैं उनके। अब नेक्स्ट मुद्दा आता है भाई एमोनिया। तो देखो भाई पहले इस एमोनिया के प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने स्ट्रक्चर को देख लो, क्योंकि प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने स्ट्रक्चर आपको सही में समझा पाएंगे कि भाई हम लोग क्या बना रहे हैं, ठीक है। अब हम लोग आने वाले हैं कहाँ पर, नेक्स्ट मुद्दों पर। नेक्स्ट मुद्दा हमारा क्या है कि इनको कैसे बनाएंगे एमोनिया को। तो एक तो सबसे ईजी मेथड है कि आप यूरिया को डिके कराइए, मतलब सड़ाइए उड़ाइए, या फिर एच टू ओ के कॉन्टैक्ट में जब लेके आएंगे तो एमोनियम कार्बोनेट बनेगा। क्या बनेगा भाई, एमोनियम कार्बोनेट। और जब ये एमोनियम कार्बोनेट, मैं पहले क्लियर कर दूं, एमोनियम कार्बोनेट बना कैसे होगा। एमोनियम कार्बोनेट असल में बना होगा कैसे भैया, एन एच थ्री और H two C O three से। हाँ, क्योंकि ये बैलेंस नहीं है, कर लेना, लेकिन बना इन्हीं दोनों से है। तो जब भैया बना इन्हीं दोनों से हीट कर दोगे तो फिर इसी फॉर्म में टूट जाएंगे। देखो बना दिया हमने, यानी एन एच थ्री बन जाएगा बड़ी आसानी से बिना कोनो मेहनत वहनत के। अब एमोनियम क्लोराइड को देखो, मैं क्लियर क्या बताना चाह रहा हूं, एमोनियम क्लोराइड भी ना दो हिस्सों से बना है, एन एच थ्री और एच सी एल। तो भैया एच सी एल तो एसिड है और ये बेस है, तो एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करेंगे। कौन कौन करेगा, एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करके बनाएंगे सॉल्ट एंड वाटर। क्या बनाएंगे, सॉल्ट एंड वाटर। तो C A C L two plus H two बन गया। अब निकला क्या यहां से, एन एच थ्री। यहां से क्या निकला भैया, एन एच थ्री निकल गया। यही है तरीका, तरकीब, सेम लाइन बच्चा लोग। एमोनियम सल्फेट में एन एच थ्री और एच टू एस फोर।
तो भैया NH3 निकल जाएगा बाद में, लेकिन H2SO4 और NaOH मिलकर क्या बनेंगे? Salt and water, salt and water, last में क्या निकल जाएगा? NH3। यही टर्म है, यही रीत है, यही तरकीब है जो आपको मदद करेगा मेरे लाल सब इजीली सॉल्व करने में। लास्ट मेथड है इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन। ये हैबर्स प्रोसेस के नाम से जाना जाता है, बट मैं आपको खुद बोलूँगा काहे का हैबर्स प्रोसेस, काहे की ये दुनिया, हमको तो बस खाली याद रखना है कि ये बनता कैसे है। तो कैसे बनता है भाई? जब नाइट्रोजन का एक वॉल्यूम और हाइड्रोजन का तीन वॉल्यूम ले लेते हैं और टेम्परेचर सॉरी प्रेशर 200 एटीएम, इतना ज्यादा कैटलिस्ट 773 केल्विन टेम्परेचर, इतना सब कुछ देने के बाद भाई बनता है क्या अमोनिया। बताओ कितना दुष्ट है ना ये, एक आध साल लगा देता अगर हम लोग ध्यान नहीं देते इसकी तरफ। लेकिन चलो अब घर वाले हैं, थोड़ा ध्यान तो देंगे ही, क्या करें, मजबूरी है। अब मुद्दा आता है भाई कलरलेस, ओडोरलेस क्या ऐसे होते हैं? ना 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 भैया, मानता हूं अमोनिया कलरलेस होता है, बट अगर सूंघ लिया ना तो खतरनाक आपको फीलिंग आ जाएगी। क्यों? क्योंकि बहुत ज्यादा इनका जो ओडोर होता है वो पंजेंट होता है, मतलब not fit for smell. Smell करने लायक डिओड्रेंट नहीं है, खटाक से सूंघेंगे मजा आ जाएगा, अरे बढ़िया डिओड्रेंट है, चटक जाओगे थोड़ी देर के लिए। तो ये पंजेंट ओडोर होता है। फ्रीजिंग पॉइंट भाई इनकी होती है 198.4 केल्विन, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट, ये सब तो भैया रटंत विद्या है, सही बताऊं तो। शेप याद रखना है, शेप इनका होता है ट्राइगोनल पिरामिडल और ज्योमेट्री होता है टेट्राहेड्रल। हाइब्रिडाइजेशन कोई पूछ ले तो sp3, ठीक है। हाईली सोल्यूबल होते हैं ये वाटर में। अब मुद्दा क्या है, अगर आप NH3 को HCl में डिसॉल्व करेंगे तो बनाएगा अमोनियम क्लोराइड, जो तोड़ा ना वो बन भी जाता है। अमोनियम सल्फेट याद करो, तोड़ के NH3 और H2SO4, भाई उससे जोड़ के भी आप ये बना भी तो सकते हो। तो दोनों टर्म्स भैया एक दूसरे से रिलेट करते थे, लेकिन अगर आप उनको समझना चाहेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, नहीं तो चटनी हो जाएगा। नेक्स्ट मुद्दा, reaction of NH4OH with metal salt. मैं पहले ही क्लियर कर दूं, इस रिएक्शन में हमेशा प्रेसिपिटेट बनेगा अगर आप मेटल सॉल्ट लेके बैठे हो तब। नया कुछ नहीं है। कितने बच्चों को डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन याद है कि एक्सचेंजिंग ऑफ रेडिकल्स होगा, एक्सचेंजिंग ऑफ रेडिकल्स होगा, यहां पर भी वही हुआ है, OH को लेके भाग गया जिंक और क्लोरीन अमोनियम के हिस्से में, सल्फेट अमोनियम के हिस्से में, तो वही प्रोडक्ट बन रहा है। देखो यहाँ पे ये नीचे यही FeOH3 को इस फॉर्मेट में लिख दिया गया, लेकिन मुद्दा यह है कि यही प्रोडक्ट बन रहा है और अमोनियम क्लोराइड अलग, अमोनियम सल्फेट अलग। तो NH3 as a Lewis base act करता है, वो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी डोनेट कर सकता है किसको, मेटल आयन को। इसी से कॉम्प्लेक्स कंपाउंड भी बनता है। ध्यान से देखिएगा, जैसे सी you two plus है, इसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं गया, एन एच थ्री खुद ही अपने इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया, तो क्या बना लिया भैया, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। इसमें एमोनिया का जो नाइट्रोजन पेयर है वो कॉपर को इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है। कई बच्चे कहते हैं सर लिगैंड लिगैंड, तो भैया एमोनिया यहाँ पे लिगैंड है, ठीक है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड नहीं पड़े, बट जान लो जब इतना जानना चाह रहे हो। अब ऐसे ही AgCl है, AgCl में मैं बता दूँ एमोनिया जो है वो अपना इलेक्ट्रॉन सिल्वर को देता है, मतलब एमोनिया इसमें भी act as a what, ligand. अब कोई आपसे पूछे यूजेस, तो पहली बात एमोनिया का यूज तो सबसे ज्यादा फर्टिलाइजर बनाने में होता है। दूसरा liquid ammonia as a refrigerant भी यूज होता है। नेक्स्ट टर्म हमारा आता है भाई नाइट्रिक एसिड। देखो नाइट्रिक एसिड पहले क्या होता है ये भी बहुत जरूरी है, स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, याद रख लियो प्लीज अगर आप अपनी किस्मत अच्छी चाहते हो तो। मुद्दा बनाओगे कैसे, या तो मेटल नाइट्रेट में पोटेशियम नाइट्रेट या सोडियम नाइट्रेट उठा लो। मेरा suggestion H two S O four को जनरली बता रहा हूँ, generally H two S O four भाई दो हिस्सों में टूटता है, एच प्लस और H S O four minus. Double decomposition के नियम पे चलें कृपया करके, और एन ए को एन ए प्लस माने और एन ओ थ्री को माइनस माने, और एच प्लस और एन ओ थ्री आपस में जोड़ दें तो बना क्या, एच एन ओ थ्री, और मित्र एन ए प्लस इससे मिलके क्या बन गया, N A H S O four. तो ये टर्म भी आप लोगों को याद रहना चाहिए। मुझे बस एक मिनट दे दीजिए, मैं थोड़ा सा पानी पी लूं क्योंकि बोलते बोलते गला बिल्कुल सूख चुका है। ओके, तो अब हम लोग आने वाले हैं लार्ज स्केल के प्रोडक्शन पे। तो देखो लार्ज स्केल प्रोडक्शन का नाम ही है ऑस्वाल्ड। बचपन में आप लोगों ने कार्टून नेटवर्क पे देखा होगा ऑसवाल्ड आता था पहले, ठीक है। तो हम ऑसवाल्ड की बातें नहीं करेंगे अभी, सिर्फ ऑसवाल्ड प्रोसेस नाम है इनका। हो सकता है इनकी मम्मी ने भी इनका नाम ऑसवाल्ड रख दिया हो जब वो देखे हो कार्टून, कहा तुम्हारा नाम आज से ऑसवाल्ड, आज से तुम्हारा नाम ऑसवाल्ड होगा। समझ रहे हैं आप? देखिए इस पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए, हमने सिर्फ नामांकन चेंज किया है और जब भी हमें लगेगा कि हमें ऐसा नामांकन करना चाहिए हम करेंगे, ठीक है। मुद्दे वाली हम लोग बात करते हैं भाई। देखो, अ, स्टेप में, अ, अगर आपसे कोई पूछे ये कितने स्टेप में होगा, मैं खुद आपको सजेस्ट कर रहा हूँ भाई ये कम से कम तीन स्टेप इसमें लगेगा। पहला है कैटालिटिक ऑक्सीडेशन ऑफ एमोनिया, याद रखना कैटालिटिक ऑक्सीडेशन ऑफ एमोनिया में एन एस थ्री को ऑक्सीडाइज करोगे प्लेटिनम या रोडियम के प्रेजेंस में, इतने टेम्परेचर और इतने प्रेशर पे, इतना का मतलब 500 केल्विन और 9 बार प्रेशर, इतने के बाद ये बनेगा फोर एन ओ। मुद्दा क्या है भाई, इसी एन ओ को ना फिर से ऑक्सीडाइज करो, इसी एन ओ को फिर से, मतलब एक कंटेनर में एन ओ बनाने का प्रक्रिया, इसमें एन ओ से एन ओ टू बनाने का प्रक्रिया, फिर इसी को पानी में मिला देना, एच एन ओ थ्री बना लेना, यही काम हो रहा है। पहले में एन ओ, एन ओ को यहाँ पे ऑक्सीडाइज किया गया, दूसरे वाले में वहां से एन ओ टू बना, फिर इस एन ओ टू को यहाँ पे भेजा गया तो एच एन ओ थ्री बन गया।
नेक्स्ट मुद्दा NO2 बना लिया मान लो आपने भाई ऑक्सीडाइज करके, फिर इसी NO2 को देखो मैंने क्या किया है, कुछ नहीं किया भाई, पानी मिलाया बस, और क्या करूंगा। अब ये जो NO है ना, क्योंकि ये गैस है तो जो पूरा उड़ गया, तो आपको जनरली HNO3 मिलता है। कई बच्चों का डिमांड होता है अरे सर प्योर नहीं मिला, मज़ा नहीं आया सर, तो भैया और प्योर चाहिए तो डिहाइड्रेशन कर दो सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, सल्फ्यूरिक एसिड ऐड करो, आपको पता है डिहाइड्रेटिंग एजेंट भी है, सब उड़ा डालेगा। नेक्स्ट मुद्दा आता है अमोनिया की प्रॉपर्टीज के बारे में। मैं खुद बोल रहा हूँ अमोनिया एक कलरलेस लिक्विड है। क्या है भाई? अमोनिया एक कलरलेस लिक्विड है। तो अगर भैया अमोनिया एक कलरलेस लिक्विड है तो गैस स्टेट में, आवाज़ वहां जो पीछे आ रही है प्लीज उसको ध्यान मत दीजिएगा, ऐसे चलता रहता है यार सिनेरियो, it's quite common. मुद्दे पे हम लोग आते हैं, हम कह रहे हैं कि कलरलेस लिक्विड, भाई चुप हो जा यार, ठीक है। ये क्या होता है? कलरलेस लिक्विड होता है। और गैस स्टेट में याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सकता है एग्जाम में पूछ भी ले, HNO3 का गैस स्टेट में प्लेनर स्ट्रक्चर भी होता है। और HNO3 को जब आप वाटर में डिसॉल्व करोगे, याद रखना it act as a strong acid. अगर आपसे कोई पूछे कि नहीं रिएक्शन बताओ भाई, रिएक्शन कैसे कैसे होगा, तो मेरा सजेशन HNO3 का रिएक्शन करना है मेटल और कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड की मैं जनरल बात करूं तो मेटल और कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड आप जब भी मिलाओगे तो याद रखना मेटल नाइट्रेट कंफर्म बनेगा, NO2 और H2, ये हर केस में वैलिड है, किसी केस में फेल नहीं होगा। लेकिन अगर आप डाइल्यूट HNO3 ले रहे हो ना, ध्यान से सुनना, तो लेड, कॉपर, मरकरी या सिल्वर में से कुछ भी लोगे तो मेटल नाइट्रेट इसमें बनेगा, वाटर इसमें बनेगा, लेकिन एक चीज चेंज आएगा, क्या? NO बनेगा, मतलब NO2 की जगह क्या बना? NO। और अगर मान लो आपने डाइल्यूट HNO3 लिया लेकिन आयरन या जिंक ले लिया, याद रखना मेटल नाइट्रेट वाटर सब में कॉमन होगा भाई, मेटल नाइट्रेट और वाटर सब में क्या होगा? कॉमन होगा, बट इसमें क्या बन जाएगा? N2O। सिर्फ टिन के केस में वाटर होने के बजाय अमोनियम नाइट्रेट पूरा, मतलब इसका आप कह सकते हो जो भी बन रहा होगा नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और वाटर सब मिला के अमोनियम नाइट्रेट का फॉर्मेशन कर लेता है। यही बच्चा लोग आप लोगों को याद रखना है और कुछ भी नहीं याद रखना है। नेक्स्ट टर्म है, अगर मान लो भाई आप कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट कराना चाहते हो, तो मैं खुद बोल रहा हूं नॉन मेटल को कराओगे तो याद रखना उनको ऑक्सीडाइज कर देता है, यूजुअली उनको एसिड फॉर्म में बनाता है। जैसे आयोडीन लिया तो आयोडिक एसिड बना देगा, सल्फर लिया तो सल्फ्यूरिक एसिड बना दिया, फॉस्फोरस लिया फॉस्फोरिक एसिड बना दिया, कार्बन लिया कार्बनिक एसिड। बट कई बच्चे क्या कहते हैं कि सर एग्जाम में तो नहीं पता, लेकिन हमारे बुक में H2 और CO2 दिया हुआ है, तो हाँ भाई वही होता है, लेकिन H2CO3 stable नहीं होता, इसी वजह से टूट जाता है H2 और CO2 में, ठीक है। इसके साथ साथ एसिड के साथ साथ आपको एक और चीज बनाना है, वो क्या है भैया? NO2 और H2, मतलब सब में NO2 और H2O जरूर बनेगा, ये हमें याद रखना है, हर हालात में याद रखना है, क्योंकि नंबर पाना है भैया तो याद तो रखना कंपलसरी है। फिर आता है ब्राउन रिंग टेस्ट। मैं खुद क्लियर कर दूं भैया, ब्राउन रिंग टेस्ट होता क्या है। इसमें मेन जो डिटेक्शन होता है वो NO3 के लिए होता है कि भैया NO3 इसमें है नहीं, तो कैसे पता चलेगा। आप जो भी सॉल्ट है, कोई भी नाइट्रेट सॉल्ट, ठीक है, उसका एक्वा सॉल्यूशन बनाओ। स्टेप देखो मैंने लिखा है इसीलिए। एक्वा सॉल्यूशन बनाने के बाद उसमें डाइल्यूट फेरस सल्फेट ऐड कर दो। उसके बाद एकदम से टेस्ट ट्यूब है, टेस्ट ट्यूब एकदम कॉर्नर साइड में ऐसे यहां से टिल्ट करना है, वॉल से बिल्कुल टच होके जाना चाहिए। कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड जैसे ही वो जाएगा, याद रखना ब्राउन रिंग बनना शुरू हो जाएगा। अब इनका रिएक्शन क्या है, तो यही है इनका रिएक्शन। क्योंकि सॉल्ट लिखना नहीं था तो उसका सिर्फ आयनिक फॉर्म में एक्सप्रेशन हुआ है। हो सकता है आपसे ब्राउन रिंग का फॉर्मूला जरूर पूछ ले। तो क्या है, मैं आपको जुगाड़ बताता हूं इसका तरीका क्या है। आयरन के साथ जुड़े पांच और एक, ये पांच और एक हैं क्या, इसी को मैं 51 फॉर्मूला बोलता हूं अपने हिसाब से। तो 51 में पांच हैं वाटर और एक है क्या, NO। देखो NO आया ना रिएक्शन में, तो आयरन विद 51, ठीक है, तो आयरन विद 51 में 5 क्या है वाटर मॉलिक्यूल और 1 क्या है NO molecule. उस तरीके से आप जोड़ के क्या बना सकते हो भैया, इनका कॉम्प्लेक्स। अब आता है मुद्दा ऑक्सीजन फैमिली का। तो ऑक्सीजन फैमिली में कौन, अदर स्टाइल से टीपो, अदर स्टाइल से टीपो मतलब ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, टेलूरियम और पोलोनियम। मुद्दा क्या है, मुद्दा ये कि सर कौन मेटल कौन नॉन मेटल, तो भैया स्टार्टिंग के दो नॉन मेटल, बचे हुए दो मेटलॉइड, और लास्ट वाला क्या होगा, रेडियो एक्टिव मेटल। मेटल भी नहीं बोलना भाई, रेडियो एक्टिव मेटल। अब आता है एटॉमिक रेडियस, मैं जनरल बात कर रहा हूँ, टॉप टू बॉटम में जो पुराना था वही होगा, आयनाइजेशन एंथैल्पी वही होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भाई वो भी वही होगा। बट कोई आपसे ये पूछे कि आयनाइजेशन एंथैल्पी ग्रुप 15 का ग्रुप 16 से ज़्यादा होता है या कम, तो मैंने पहले ही बता दिया ग्रुप 15 का ज़्यादा होता है, तो ये तो ग्रुप 16 है, तो यानी इसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी ग्रुप 15 से क्या होगी, कम होगी। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की कोई बात कर ले तो मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ऑक्सीजन का कम होता है, किस कारण से, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन। बाकी टॉप टू बॉटम घटेगा, लेकिन सबसे ज्यादा कम उसमें ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का सबसे नीचे कर दो, बाकी सल्फर, सेलेनियम, टेलूरियम, पोलोनियम में सबसे ज्यादा सल्फर का, फिर सेलेनियम, फिर टेलूरियम, फिर पोलोनियम, फिर उससे भी कम किसका, ऑक्सीजन का। यही याद रखना है, ठीक है, ओके। अब हम लोग आने वाले इलेक्ट्रॉन, देखो सेम टर्म पुराना याद है, टॉप टू बॉटम घटेगा, इसमें भी घटेगा, metallic character top to bottom घटेगा, इसमें भी घटेगा। कहाँ गया भाई मेरा माइक? ओहो हो हो, मुझे लगा मेरा माइक चला ही गया।
ओके, तो होपफुली आप इतनी चीज़ समझ गए। फिर आता है मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट। देखो भाई आप खुद समझदार हो, टॉप टू बॉटम जाएगा तो मेल्टिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट डेफिनेटली बढ़ेगा, बट ऑक्सीजन और सल्फर के बीच में ना जो डिफरेंस आता है ना भाई, वो बहुत भयंकर आता है। कारण ऑक्सीजन होता है भाई O two, oxygen क्या होता है O two, but sulphur होता है एस एट। सल्फर क्या होता है भाई एस एट। आप खुद सोचो, सल्फर है एस एट और ऑक्सीजन ओ टू है। एटॉमिसिटी सल्फर की इतनी खतरनाक है कि बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस तो आपको देखने को मिलेगा। इसलिए देखो ट्रिपल एरो बनाया कि बहुत ज्यादा होगा सल्फर का। तो क्या बच्चा लोग आप इतनी बातें समझ चुके हो? वेरी गुड। तो अगर आप इतनी बातें समझ चुके हो तो बहुत अच्छी बात है। अब आता है ऑक्सीडेशन स्टेट। मैं खुद बोल रहा हूँ ऑक्सीजन का नॉर्मली माइनस टू ही होता है, कभी एक बार plus two, O F two के केस में प्लस टू, माइनस वन होता है एच टू ओ टू के केस में, प्लस वन होता है ओ टू एफ टू के केस में। तो ये दोनों मेरे छोटे छोटे परऑक्साइड भाई हैं, इनके साथ भी थोड़ा सा रहम कर ही लेता है ऑक्सीजन। नेक्स्ट सल्फर का minus two, plus two, plus four, plus six, selenium का भी सेम, टेलूरियम का भी सेम। पोलोनियम के केस में मैं क्लियर कर दूं, माइनस तो होने नहीं वाला, प्लस सिक्स भी नहीं होता। कोई पूछे क्यों, कहना इनर्ट पेयर इफेक्ट। कोई कहे माइनस टू क्यों नहीं होता, क्योंकि टॉप टू बॉटम में जाते वक्त आपको याद होगा मेटालिक कैरेक्टर बढ़ता है और पोलोनियम शुद्ध मेटल है तो इलेक्ट्रॉन तो एक्सेप्ट नहीं करेगा, यही याद रखना है। ओके, अब आता है एनोमलस बिहेवियर ऑफ ऑक्सीजन। सवाल वही, नाइट्रोजन याद है? बिल्कुल। क्या क्या था? स्मॉल साइज, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और क्या था भाई? मैक्सिमम कोवेलेंसी कम ही होता था। फिर other elements have more than four covalency. क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि इनमें एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल हैं। एक और चीज मैं जोड़ना चाहूंगा इन केस ऑफ, uh, ऑक्सीजन, क्योंकि जब वो हाइड्राइड बनाता है, याद क्या रखना है भाई, वो जब हाइड्राइड बनाता है तो उनमें होने लगती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने की वजह से इनमें बहुत डिफरेंस आपको दिखेगा। जैसे एच टू ओ की बॉइलिंग पॉइंट एच टू एस से बहुत ज़्यादा होती है, एच टू लिक्विड स्टेट में होता है, कारण सिर्फ है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब देखो रिएक्टिविटी ऑफ हाइड्राइड मैंने लिख भी दिया, क्या क्या बनेगा, H two O, H two S, H two S E, H two T, H two P O तो मतलब रेडियो एक्टिव है ना, तो बहुत रेयर चांसेस बनेगा। लेकिन इतने में फिर वही बात, साइज बढ़ रही है, बॉन्ड लेंथ बढ़ेगा, बॉन्ड लेंथ बढ़ेगा तो बॉन्ड एंथैल्पी घटती चली जाएगी। ये याद रखना है सभी को। ये क्या करना है भाई, ये सबको याद रखना है। नेक्स्ट आता है रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी। मैं आपको खुद क्लियर करना चाह रहा हूं हर उन बच्चों को कि रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी टर्म में आपको याद रखना है कि टॉप टू बॉटम जाते वक्त रिड्यूसिंग कैरेक्टर बढ़ेगा। पूछो क्यों? क्योंकि भैया हाइड्रोजन इजीली भागता चला जाएगा तो रिड्यूसिंग कैरेक्टर बढ़ेगा, बट डाइपोल मोमेंट इनका जो होगा वो क्या होगा भैया, घटेगा। ये भी याद रख लेना, काम आएगा बच्चा लोग। मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट टॉप टू बॉटम ऐसे ही घटता है।
ठीक है, घटता है ना, अरे होशियार, टॉप टू बॉटम बढ़ता है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होगा। यहाँ वाटर का सबसे ज़्यादा होगा, काहे? वैसे तो होना चाहिए सबसे ज़्यादा एच टू एस ई का, लेकिन यहाँ पर sorry H two T E का, लेकिन यहाँ पर वाटर का सबसे ज़्यादा होगा, काहे? क्योंकि वाटर में होता है भैया हाइड्रोजन बॉन्डिंग। देखो आप ईमानदारी से देखना, सबसे नीचे एच टू टी ई आ रहा है, सबसे ज़्यादा इसका होना चाहिए। पी ओ मत लेना, मैं खुद बोल रहा हूँ ये रेडियो एक्टिव है, लेकिन एच टू टी ई का सबसे ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन इससे भी ज़्यादा वाटर का क्यों हो गया? बना तो सही है, लेकिन वाटर का सबसे पहले दिखा दिया, कारण क्योंकि इनमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, इसी वजह से। ठीक है, अब आता है रिएक्शन विद ऑक्सीजन। देखो ऑक्सीजन के लिए मैं खुद बता दूं भाई, समय अभी देखता रहा हूँ भाई कितना समय बचा है। ओहो, आज मुझे लग रहा है वीडियो ना मैंने स्टार्टिंग में थोड़ा मजाक वजाक करते हुए ज़्यादा समय ले लिया, कोई बात नहीं। रिएक्शन विद ऑक्सीजन में याद रखना भाई ई ओ टू और ई ओ थ्री, यहाँ ई का मतलब एलिमेंट रख लेना। ई ओ टू तो ऑक्सीजन बना लेता है O three, but E O three नहीं बनता है, कारण small size, high electronegativity, absence of D और ब्ला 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 पूरा भर देना उसमें, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं भाई। नेक्स्ट टर्म आता है रिड्यूसिंग कैरेक्टर। क्लियरली मैं आपको एक बात बताऊं ईमानदारी से, आप खुद सोचो, यहां रिड्यूसिंग कैरेक्टर की बात हो रही है तो टॉप टू बॉटम जाते वक्त इनमें से अब ऑक्सीजन निकलेगा, हाइड्रोजन नहीं निकल रहा है भैया। क्या निकल रहा है? ऑक्सीजन। अरे भैया ऑक्सीजन किसी में जुड़ गया ना तो वो तो उसको ऑक्सीडाइज करेगा, रिड्यूस नहीं करेगा। इसीलिए टॉप टू बॉटम जाते वक्त रिड्यूसिंग कैरेक्टर क्या होता है, ध्यान से सुनना, रिड्यूसिंग कैरेक्टर क्या होता है, घटता है। दोनों के दोनों जो ऑक्साइड्स बनते हैं ना वो सब के सब एसिडिक इन नेचर होते हैं, एक्सेप्ट कोई नहीं। तो इतनी बातें होपफुली बच्चा लोग आपको समझ में आ गई हो। फिर आता है रिएक्टिविटी टुवर्ड्स हैलोजन। मैं खुद क्लियर कर रहा हूँ, हैलोजन, अ, रिएक्टिविटी टर्म में दो बनाते हैं जनरल वाले, एक बनाते हैं भैया क्या ई एक्स फोर, एक बनाते हैं E x six. E X two बहुत रेयर बनता है, बड़ा कुछ बच्चे कहते हैं कि नहीं नहीं सर ये भी बना के देगा, तो ठीक है मान लो सब बनते हैं, ठीक है। इनमें से फोर वाले, ठीक है, और सिक्स वाले, ठीक है, आपको ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। ई एक्स टू जनरली आपको ऑक्सीजन के केसेस में, मैं खुद बोल रहा हूँ, ठीक है, क्लोराइड वाला वर्ड तो शायद ना ही दिखे, बट बाकी सब हो सकता है आपको दिख जाए। ये टर्म्स भैया आपको याद भी इसलिए रखना है क्योंकि आपको एक सवाल और पूछ सकता है कि हेक्साफ्लोराइड के केस में वो किस स्टेट में होते हैं। तो हेक्साफ्लोराइड के केस में सब के सब गैसियस स्टेट में होते हैं।
इनमें जो एस एफ सिक्स होता है ना वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है, कारण उसका स्टेरिक रीजन, किस हिसाब से उसका स्ट्रक्चर सब बनाया गया। फिर देखो एक टर्म है यहाँ पे मोनोहेलाइड, देखो मैं आपको खुद बोल रहा हूँ मोनोहेलाइड एज अ डाइमर बनता है, बना हल्का फुल्का भी हीट उट करने पे डिस्प्रोपोर्शनेट हो जाते हैं, मतलब इनका ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों होने लगता है। फिर आता है dioxin means about O two, कैसे बनाओगे, चार पाँच स्टेप है मैं सब बोल रहा हूँ। के सी एल ओ थ्री को हीट किया, के एन ओ थ्री को हीट किया, के एम एन ओ फोर, पहले इनका सुन लो, याद क्या रखना है, पहले ओ टू निकाल दो, निकल गया ओ टू, बाकी बचा हुआ जो कंपाउंड बनने लायक है उम्मीद वही बनाओगे। मेरा सजेशन, क्लोरेट से बनेगा क्लोराइट, क्लोरेट से बनेगा क्लोराइट, नाइट्रेट से बनेगा नाइट्राइट, बट परमैंगनेट से बनेगा सिर्फ मैंगनेट। यही काम अगर आप सीख गए, प्रोडक्ट आपके हाथ में है, आपने प्रोडक्ट खुद बना लिया। थर्मल देखो जो लेस रिएक्टिव मेटल होता है ना उनको सिंपली हीट किया और मेटल अलग ऑक्सीजन अलग हो जाएगा। वाटर का इलेक्ट्रोलिसिस किया, हाइड्रोजन मिला आपको कैथोड पे, ऑक्सीजन कहां मिल गया भाई, एनोड पे। ये भी आसान है। हाइड्रोजन परऑक्साइड को हीट कर दो M N O two as a catalyst के प्रेजेंस में, तो वाटर और ऑक्सीजन मिल जाएगा। इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन पे करना है तो वही सेम एटमॉस्फेयर से भैया उठाओ, सी ओ टू और एच टू ओ को पहले हटा दो, फिर लिक्विफैक्शन करो, ऑक्सीजन एक तरफ नाइट्रोजन एक तरफ, अलग अलग हो गया। प्रॉपर्टीज ऑफ ओ टू की बातें करें तो याद रखना ऑक्सीजन का कोई कलर नहीं, कोई स्मेल नहीं, कोई टेस्ट नहीं होता है, लेकिन पानी में भैया थोड़ा मोड़ा सोल्यूबल होता है, उसी पानी में सोल्यूबल होने की वजह से मछलियाँ जिंदा रहती हैं, खत्म हो जाती वहीं, ये भी याद रखना आपको। तो ऑक्सीजन के भैया तीन आइसोटोप कौन कौन, 16, 17 और 18, but O two is completely paramagnetic in nature. Generally O two react नहीं करता है, बट अगर रिएक्ट करेगा तो ज़्यादातर मेटल्स को क्या बना देगा भैया, मेटल ऑक्साइड, एक्सेप्ट कौन, गोल्ड और प्लेटिनम। स्पेशली गोल्ड और प्लेटिनम को वो रिएक्ट नहीं कर पाता है, और नोबल गैसेस के साथ भी यही सेम टू सेम टर्म होता है। तो आप देखो मैंने यहाँ पे बनाया भी है कि कैल्शियम को कैल्शियम ऑक्साइड बना दिया, एल्यूमिनियम को एल्यूमिनियम ऑक्साइड, फास्फोरस को फास्फोरस पेंटाऑक्साइड का डाइमर यानी पी फोर ओ टेन बना दिया, कार्बन को कार्बन डाइऑक्साइड बना दिया, इवन एस ओ टू, भाई ये गलती हो गई यार मुझसे, ये आप थोड़ा सही कर लेना, एस ओ टू से ऑक्सीडाइज करने पे एस ओ थ्री बन जाता है, मैंने वहाँ पे टू लिख दिया है, तो जो बच्चे मेरे वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ उसको सही कर लीजिएगा। एस ओ टू से ऑक्सीडाइज होकर वो एस ओ थ्री फॉर्म करता है, ठीक है। एच सी एल का ऑक्सीडेशन कराओगे भाई कॉपर क्लोराइड के प्रेजेंस में तो सी एल टू पूरा अलग और एच टू अलग बन जाता है, ये याद रख लेना भाई। और कोशिश तो की थी, मुझे लगता है जल्दबाजी में ऐसा हो गया, चलो कोई नहीं। Simple oxide, metal oxide are basic nature, non metal oxide are acidic nature, but मेटल ऑक्साइड बेसिक नेचर तब तक होंगे जब तक उनका ऑक्सीडेशन नंबर भैया कम होगा। जैसे ही ऑक्सीडेशन नंबर ज़्यादा हो गया ना, वो एसिडिक कैरेक्टर शो करने लगते हैं, जैसे कि नीचे वाले। जो टू लिखा हुआ आपको दिख रहा है भैया, ये जितने भी मेटल ऑक्साइड है ना, ये एसिडिक इन नेचर है, बट ऊपर वाले बेसिक हैं, क्योंकि उनका ऑक्सीडेशन नंबर क्या है भैया, कम है। तो ये भी बात आप सारे बच्चे ध्यान दीजिएगा। कुछ ऐसे मेटल ऑक्साइड होते हैं जो एम्फोट्रिक कैरेक्टर शो करते हैं, जैसे A L two O three, Z N O, P B O, ये सब भी। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि कौन से न्यूट्रल ऑक्साइड, ये हो सकता है एग्जाम में पूछ भी ले, तो सी ओ, एन ओ और एन टू ओ ये न्यूट्रल ऑक्साइड है। दिखने में ऐसे लग रहे होंगे कि नहीं ये भी कैसे हैं एसिडिक कैरेक्टर, बट नहीं, ये न्यूट्रल ऑक्साइड है, तो ये भी आप लोग याद रख लेना। अब ओजोन के बारे में अगर मैं बात करूँ ना, तो देखो ओजोन एक एलोट्रोपिक फॉर्म ऑफ ऑक्सीजन है। कैसे बनाया जाता है? स्टीम ऑफ ऑक्सीजन को पास कराते हैं, लेकिन इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज से। जब ये करेंगे तो आपको क्या मिलेगा भाई? ओजोन, ठीक है। परसेंटेज थोड़ा कम होता है, कोई बच्चा चाहे कि नहीं सर हमको बहुत ज़्यादा परसेंटेज चाहिए, यूज ओजोनाइजर, ठीक है। It's a device जहां से परसेंटेज ऑफ ओजोन का जो कंसंट्रेशन है वो थोड़ा और ज़्यादा आपको मिल सकता है। प्योर ओजोन अगर गैस फॉर्म में है तो लाइट ब्लू गैस कलर में होगा, अगर लिक्विड फॉर्म में तो डार्क ब्लू, और अगर सॉलिड फॉर्म में है तो भैया वॉयलेट कलर में होगा। देखो यहाँ पे मैंने लिखा है इसीलिए। ओ थ्री अनस्टेबल होता है थर्मोडाइनमिकली, मतलब वो इजीली ओ टू और नेसेंट ऑक्सीजन में टूट जाएगा। इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब अगर आप ओ थ्री से किसी को भी रिएक्ट कराओगे तो याद रखना वो इजीली ओ टू और नेसेंट ऑक्सीजन में कन्वर्ट होगा। नेसेंट ऑक्सीजन रिस्पॉन्सिबल होगा कुछ भी नया प्रोडक्ट बनाने के लिए। तो जैसे लेड आप सल्फाइड लिए, आप ओजोन लिए, उसको लेड सल्फाइड को लेड सल्फेट बना देगा, ये याद रखना है सभी को। आयोडीन आयन है, आयोडीन आयन को आई टू बना देगा, मतलब इन शॉर्ट सबको ऑक्सीडाइज वो कर देता है। ओजोन लेयर के डिप्लीशन होने के पीछे जो मेन कारण है वो सुपरसोनिक जो प्लेन्स जाती हैं, जेट प्लेन्स जाती हैं, उनमें से रिलीज होता है एनओ, और वो एनओ ना इस नेसेंट ऑक्सीजन से भाई क्या होता है, रिएक्ट कर लेता है और क्या बना लेता है, एनओ टू। जैसे ही एनओ टू बनाना, ओ टू तो अलग और एनओ टू अलग, बड़ी दिक्कत हो गई भाई, ये भी समस्या है। तो मतलब ओजोन लेयर को डिप्लीट करने के पीछे सिर्फ क्लोरोफ्लोरोकार्बन नहीं चाचा, ये भी रिस्पॉन्सिबल है, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा। स्ट्रक्चर ऑफ ओजोन, प्लेन मत उड़ाइएगा, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर है बने हुए, इनको देखिएगा ध्यान से, बहुत अच्छे स्ट्रक्चर हैं भाई जैसे हैं, हैं? ठीक है। अब आता है सल्फर का एलोट्रोप। देखो सल्फर का एलोट्रोप अगर आपसे कोई पूछे तो याद रखिएगा मेन दो एलोट्रोप होते हैं, तो बहुत सारे हैं लेकिन दो मेन होते हैं, एक होते हैं रोम्बिक, एक होते हैं मोनोक्लिनिक। कोई आपसे पूछे रोम्बिक के बारे में बता दो तो भाई रोम्बिक का कलर होता है येलो, ये सॉल्यूबल होता है सी एच टू में और इनसॉल्यूबल होता है वाटर में। पार्ट मतलब पार्टली बेंजीन में, अल्कोहल और ईथर में भी सॉल्यूबल हो जाता है। बनाते कैसे इनको? सल्फर का कहाँ गया भाई, ओहो नाराज हो गया लग रहा हमसे, ठीक है। तो सल्फर को आ, सल्फर का रोल आता है, मतलब बड़े बड़े टुकड़े होते हैं, उनको भरा सी एच टू में और इवापोरेट कराना शुरू कर दिया। जैसे ही आप इवापोरेट कराओगे, मैं खुद बता रहा हूँ भाई, आपको क्या मिलना शुरू हो जाएगा, रोम्बिक सल्फर। लेकिन अगर आप मोनोक्लिनिक सल्फर बनाना चाहते हो, पहली बात आपको रोम्बिक सल्फर को क्या करना है, मेल्ट कराना है। मेल्ट कराने के बाद एक डिश पे कूल करना है। क्रस्ट जब बन जाए उसमें दो होल करने हैं। दो होल करने के बाद जितने लिक्विड हैं वो निकल जाए। उसके बाद जो क्रस्ट बन रहा है वो नीडल शेप में अगर बन जाता है तो वही आपका क्या है भैया, बीटा सल्फर यानी मोनोक्लिनिक सल्फर। अब एक मुद्दे वाली बात, अल्फा सल्फर को मेल्ट कैसे करोगे, हीट करोगे तो 369 केल्विन एक ऐसा टेम्परेचर है जहां पे वो बीटा सल्फर में कन्वर्ट होना शुरू होता है। उससे ज्यादा पे तो कंफर्म बीटा सल्फर, उससे कम पे अल्फा सल्फर रहेगा। तो मतलब हीट करते जाओगे 369 से ऊपर तो बीटा सल्फर और कम पे अल्फा सल्फर। तो सवाल यह है सर 369 पे क्या होगा? भाई वहां पे दोनों बनेगा, इसीलिए उस टेम्परेचर का नाम है ट्रांजिशन टेम्परेचर, ठीक है। अब ये टर्म के बाद स्ट्रक्चर भी देख लेते हैं भाई। देखो एस एट का क्राउन लाइक स्ट्रक्चर होता है, ताज बन गया पूरा, ठीक है। और एस सिक्स का होता है चेयर लाइक स्ट्रक्चर। ये दोनों अल्फा और बीटा के ही स्ट्रक्चर है भाई, आप इनको अलग-अलग ना समझिएगा, बहुत सारे बच्चे ये गलती कर जाते हैं, ठीक है। अब आता है मुद्दा सल्फर डाइऑक्साइड बनेगा कैसे, सल्फर को बर्न कर दिया, ठीक है। अब सल्फर कहाँ मिलेगा, अरे कोल वोल में कहीं ना कहीं इंप्योरिटी मिलता है, एस ओ टू भी बनेगा। मुद्दा ये है एस ओ टू के साथ साथ थोड़े मोड़े अमाउंट में इंप्योरिटी में एस ओ थ्री भी बनता है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि नहीं हमको क्या बनाना है भैया, एस ओ टू ही बनाना है बस, तो आप सोडियम सल्फाइड को क्या कीजिए, एसिड के साथ रिएक्ट कीजिए। मैंने पहले ही बना दिया है, सोडियम सल्फाइड, सोडियम ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड का मिक्सचर है। सोडियम ऑक्साइड एक बेस है, एसिड से मिलेगा, सॉल्ट एंड वाटर बनाया, एस ओ टू निकल गया। यही आपको याद रखना है। इंडस्ट्री में कैसे बनाओगे, तो इंडस्ट्री में आयरन सल्फाइड की स्टिक होती है, उसको हीट करते हैं एट हाई टेम्परेचर, तो आयरन ऑक्साइड और साथ ही साथ क्या बनेगा, सल्फर डाइऑक्साइड। तो मतलब एक पंथ दो काज वाला काम हो गया भाई, दो दो प्रोडक्ट एक साथ बनने लगेंगे। अगर कोई आपसे पूछे प्रॉपर्टीज तो याद रखना भाई, सल्फर डाइऑक्साइड कलरलेस होते हैं बट पंजेंट स्मेल होते हैं, और वो पानी में सोल्यूबल भी बहुत ज़्यादा होते हैं, बन के बन भी जानते हैं, याद करो H two S O three, तो ये भी फॉर्मेशन वो कर सकते हैं। एस ओ टू को अगर आप एन ओ एच के साथ रिएक्ट कराओगे तो याद रखना सबसे पहले वो अपना भला करेंगे, क्या N A two S O three बना लेंगे, फिर वाटर को अलग कर देंगे। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। और अगर मान लो भैया पानी भी रख दिया है तो N A two S O three के जगह क्या बन जाएगा, N A H S O three. दो तरह की चांसेस है, एस ओ टू और सी एल टू आप जोड़ोगे तो डायरेक्ट जोड़ लो बस, S O two C L two बन गया। एस ओ टू और ओ टू को वेनेडियम पेंटाऑक्साइड के प्रेजेंस में अगर हीट करोगे तो एस ओ थ्री बनेगा। यही वहां पे मैंने गलती कर दी थी, तो प्लीज़ भाई इसको सही कर लेना, ठीक है। फिर आता है यूजेस ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड। देखो शेप इनका एंगुलर होता है, यूजेस क्या होते हैं इनको नोट्स में मैंने लिखा है, प्लीज़ पढ़ लेना, हेल्पफुल है। अब आता है H two S O three. सबके स्ट्रक्चर में मैं आपको एक जेन्युइन बात बता दूं, सब में जितने एच टू हैं उतने ओ एच जरूर बना लेना। मतलब एच टू लिखा हुआ है ना तो दो ओ एच सब में बनेगा, दो एच सब में बनेगा, हर स्ट्रक्चर में दो एच बनेगा, बाकी बचा हुआ डबल बॉन्ड ओ या साइड में ओ, ऐसे ही आपको जोड़ देना है। तो इसी तरह से भाई पूरा सल्फ्यूरिक एसिड या सारे स्ट्रक्चर्स आप लोग बनाना सीख जाओगे। एक बार नोट्स देखना, उसमें मैंने सब कुछ लिखा भी है। फिर आता है सल्फ्यूरिक एसिड।
भाई सल्फ्यूरिक एसिड बनाने के लिए चार स्टेप, सिलेबस से तो हटा गया बट फिर भी जान लो। पहले सल्फर को बर्न करो, बनाओ SO2, फिर सल्फर डाइऑक्साइड को SO3 बनाओ, कैसे बनाओगे, वही वी टू ओ फाइव। फिर SO3 को एच टू एस ओ फोर से रिएक्ट करो, बनाएगा ओलियम। फिर इस ओलियम को पानी में मिलाओ तो बनाएगा double amount of sulphuric acid. फायदे, थोड़ा काम ज्यादा फायदा, थोड़ा काम ज्यादा फायदा, यही करना है हमें, ठीक है। तो अब प्रॉपर्टी की बात करें तो ये कलरलेस होता है, डेंस होता है, oily liquid. Concentrated sulphuric acid, अगर मान लो आप, अ, डाइल्यूट बनाना चाहते हो तो पानी एक तरफ रख दो भैया, पानी में आप drop by drop concentrated sulphuric acid गिराना, उल्टा किए तो फटाक से पूरा फेंक देगा और पूरा जल हो जाएगा हाथ हाथ। तो यही याद रखना है। सल्फ्यूरिक एसिड याद रखिएगा, पानी में मिलाने से एच थ्री ओ प्लस और H S O four minus बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनता है, मतलब इनका डिसोसिएशन बहुत आसान है, ये डिसोसिएशन बहुत ईजी है, बट ये वाला डिसोसिएशन is not easy. इसलिए देखो के की वैल्यू, डिसोसिएशन कांस्टेंट की वैल्यू कितनी कम है, बहुत ज़्यादा कम है भाई। तो ये हमें याद रखना है, हम सभी लोगों को याद रखना है कि के की वैल्यू जब ज़्यादा होगी इसका मतलब वो इजीली फॉर्म्ड हो जाता है, लेकिन जब कम होगा तो इजीली फॉर्म्ड नहीं होगा। अब इसके बाद concentrated sulphuric acid as a dehydrating agent भी रिएक्ट करता है। इसका मतलब क्या है भाई? इसका मतलब भैया ये पानी को कहीं मॉलिक्यूल के अंदर से भी निकाल लेगा। जैसे देखो बेचारे शुगर के साथ क्या हुआ, ये बढ़िया शुगर था, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड आया, पूरा वाटर अलग निकाल दिया और उसको बना दिया कार्बन, काला कलर पूरा बना दिया उसको, ठीक है। अब याद रखना कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड अगर, अ, कॉपर से या किसी मेटल से या नॉन मेटल से रिएक्ट करते हैं तो याद रखना मेटल से रिएक्ट करेगा तो मेटल सल्फेट, वाटर और SO2। अगर, अ, नॉन मेटल से रिएक्ट करेगा तो उनका एसिड SO2 और H2O। अब दिक्कत क्या है, कार्बन का कार्बनिक एसिड बन जाता भाई, मैं खुद बोल रहा हूँ, लेकिन क्यों नहीं बना? क्योंकि भैया H two C O three easily टूट जाता है। बस यही टर्म हमको याद रखना है। अब आने वाला है हमारा ग्रुप नंबर, ओहो हो जस्ट अ सेकंड, ठीक है, कहाँ गया यार हमारा, कौन सा था, किस ग्रुप पे थे भाई हम लोग? I think ये ग्रुप नंबर यहीं पे सेवनटीन, सेवनटीन, हाँ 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 हाँ, तो अब हम लोग पहुँच गए हैं ग्रुप नंबर, ये देखो ग्रुप 17। तो ग्रुप 17 में आपको याद क्या रखना है, ग्रुप 17 में टोटल जो एलिमेंट हैं वो हैं 5। फिर कल बारात इसकी आती, कौन? फिर कल बारात इसकी आती में भैया फिर का मतलब है फ्लोरीन, कल का मतलब क्लोरीन, बारात का मतलब ब्रोमीन, इसकी मतलब आयोडीन और आती मतलब एस्टेटीन। जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बच्चों, I hope आप स्मार्ट हो चुके हो। N S two N two five मतलब two S two two P five किसके लिए fluorine, three S two three P five chlorine and so on. Top to bottom मुझे बताने की जरूरत नहीं है, एटॉमिक साइज बढ़ेगा, आयनाइजेशन एंथैल्पी घटेगा, मेटालिक कैरेक्टर बढ़ेगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घटेगा।
ये जो बच्चा समझ गया ना उसका हो गया काम आसान। मेल्टिंग और boiling point top to bottom में क्या होगी भाई, बढ़ेगी। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी याद रखना, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी हमेशा जो पहला वाला एलिमेंट है ना यानी फ्लोरीन, उसका क्लोरीन से क्या होगा, कम। कारण इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन, ऑक्सीजन के लाइन में यही सुना था आपने, तो ये आपको याद भी रखना है। फ्लोरीन क्लोरीन होता है गैस स्टेट में भाई, ब्रोमीन होता है लिक्विड और आयोडीन होता है सॉलिड स्टेट में। कलर की बात करूं तो देखो फ्लोरीन का भैया कौन सा कलर होता है, फ्लोरीन होता है येलो कलर में, ठीक है। क्लोरीन होता है ग्रीनिश कलर में, ग्रीनिश येलो कलर में सॉरी। ब्रोमीन होता है रेड और आयोडीन होता है वॉयलेट कलर में। तो ये कलर भी है, हो सकता है एग्जाम में पूछ ही ले, तो कम से कम देख रहे होगे तो थोड़ा मोड़ा याद रहेगा। अब याद क्या रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है डिसोसिएशन एनर्जी ना, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी अगर हम लोग जनरली बात करें तो भाई याद रखना बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, उम्मीद तो ये लगा के बैठोगे कि फ्लोरीन का सबसे ज्यादा होगा, बट इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होने के वजह से भाई ना ये खुद दूर भाग जाते हैं, यानी इनकी डिसोसिएशन एनर्जी बहुत कम लगती है, ज्यादा नहीं लगती है। क्लोरीन की ज्यादा लगी, ब्रोमीन की, और उसके बाद आता है फ्लोरीन का नंबर। अब आयोडीन का क्यों इतना कम है तो जानते हो बहुत दूर है, जब बॉन्ड लेंथ दूर है तब तो भैया जनरल सी बात है कि भैया इनका बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या लगेगा, बहुत कम लगेगा। लेकिन ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में अगर कोई आपसे पूछ ले तो याद रखना ऑक्सीडेशन स्टेट फ्लोरीन का होगा भैया माइनस वन, और क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन से रिलेटेड अगर आपसे कोई पूछे तो याद रखना ये बिल्कुल सेम टू सेम चिपका देना, सब में सेम होगा, जो क्लोरीन के लिखा है वो सबके लिए सेम होगा। रिएक्टिविटी है of halogen top to bottom में भैया घटेगी, बट याद रखना डिस्प्लेसमेंट नियम इन पर भी चलता है। फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन को डिस्प्लेस कर सकता है, क्लोरीन ब्रोमीन और आयोडीन को, और ब्रोमीन आयोडीन को, यही नियम चलता है। इसी का मतलब है कि अगर ये आयनिक फॉर्म में है तो फ्लोरीन खुद आयनिक फॉर्म में बन जाएगा, क्लोरीन आयनिक फॉर्म में है, सॉरी ब्रोमीन या आयोडीन आयनिक फॉर्म में तो क्लोरीन आयनिक फॉर्म में बन जाएगा। यही टर्म है जो चलेगा यहाँ पे, ठीक है। तो अब आगे का जो पॉइंट है वो भी हम लोग देखेंगे। याद रखिएगा, अगर आप मान लो फ्लोरीन का ना हाइड्रोलिसिस करा दो, देखना सिर्फ फ्लोरीन के केस में सारे के सारे क्या बनेंगे, एच एफ, ठीक है, वाटर से मिले एच एफ बन गए हाइड्रोलिसिस में और ऑक्सीजन होगा, बाकी सब में एच एक्स और एच ओ एक्स बनेगा, मतलब क्लोरीन और ब्रोमीन के केस में क्या बनेगा, एच एक्स और एच ओ एक्स बनेगा, ठीक है। अब मुद्दा यह है आयोडीन के केस में क्या होगा, तो कई बच्चे सोच रहे हैं सर उसमें भी एच, एच आई और एच ओ आई बन जाएगा ना, आयोडीन भैया रिड्यूस करने के बजाय ऑक्सीडाइज होने लगता है, यही तो दिक्कत है। वो रिड्यूस होने के बजाय क्या होगा, ऑक्सीडाइज, नीचे ही चला गया ना इसी वजह से, तो वो आई माइनस से एच आई बनाने के बजाय क्या बन जाएगा, आई टू, ऊपर पावर लिख दिया वो आई टू है, देख लेना, ठीक है। अब एनोमलस बिहेवियर ऑफ फ्लोरीन, हाँ मैं बहुत खुश हूँ, अब आपको सब पता है, क्या क्या? हाइड्रोजन बॉन्डिंग जैसे H2O और NH3 में था, low bond dissociation energy, absence of d orbital और small size, high electronegativity, high ionization enthalpy and so on. तो ये तो मेरे प्यारे बच्चों आप लोग जान गए हो। अब same line top to bottom जाते वक्त एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ेगा, थर्मल स्टेबिलिटी घटेगा, ठीक है, और बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट में से वही एक्सेप्शन एच एफ वाला एक्सेप्शन रख लेना। इसका ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट क्यों होगा? हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से। ऑक्सीजन से अगर रिएक्ट करेगा तो फ्लोरीन बस दो ही बनाता है, ओ एफ टू और O two F two, but chlorine बहुत सारा प्रोडक्ट बनाता है, ब्रोमीन बहुत सारे प्रोडक्ट बनाते हैं, तो जो बनाते हैं वो यहाँ लिस्ट में मेंशन है। नेक्स्ट हम आता है रिएक्शन विद मेटल। देखो मेटल के साथ हैलोजन जब रिएक्ट करता है, मैं पहले ही क्लियर कर दूं, वो बनाता है मेटल हैलाइड। याद रखना मेटल हैलाइड में अगर आपसे कोई पूछे सबसे ज्यादा आयनिक कैरेक्टर किसका है, तो जिसकी साइज सबसे छोटी होगी ना एनायन में, उसका आयनिक कैरेक्टर सबसे ज्यादा होगा, ये याद रख लेना। सबसे ज्यादा आयनिक कैरेक्टर उसका होगा जिसकी साइज सबसे छोटी होगी। और अगर मान लो कोवेलेंट कैरेक्टर कोई पूछने लगे तो देखो जैसे मान लो दो क्लोरीन है तो कम कोवेलेंट, ज्यादा क्लोरीन है तो ज्यादा कोवेलेंट, वही नियम फजान वाला ही नियम यहाँ पे चल रहा है, ठीक है। फिर रिएक्शन विद अदर हेलोजन, देखो अगर एक हेलोजन दूसरे हेलोजन से रिएक्ट कर रहा है वो भी अलग, जैसे फ्लोरीन क्लोरीन से रिएक्ट कर रहा है, तो ये जानते हो क्या इसको बोलते हैं हम लोग inter halogen. Inter halogen mainly इस तरीके से रिप्रेजेंट किया था एक्स और एक्स डैश। मैं क्लियर कर दूं, जो एक्स है ना वो बड़ा साइज वाला एलिमेंट है और एक्स डैश ना छोटा साइज वाला एलिमेंट, मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब नेक्स्ट मेथड आता है भाई क्लोरीन का प्रिपरेशन। सजेशन क्या है, आप एम एन ओ टू को एच सी एल से रिएक्ट कराओ, एम एन ओ टू को N A C L O H two S O four से रिएक्ट कराओ। जुगाड़ देखो मैंने बना दिया है, अगर ध्यान से आप देख पा रहे होगे ना तो एम एन को क्लोरीन से जोड़ दो, एम एन को क्लोरीन, जितने क्लोरीन से जुड़ पाए जोड़ दो, M N C L two बन गया, ठीक। एच टू और ओ टू मिलके बना लिए वाटर। अब बचा कौन हमारे पास भाई, सिर्फ और सिर्फ बचा हुआ क्लोरीन, मतलब सी एल टू यहाँ पे कंज्यूम, एच टू और ओ टू कंज्यूम हो गए, बचा हुआ सी एल टू निकल जाएगा ग्रीनिश येलो फॉर्म में। वैसे ही सेम टू सेम यहाँ पे देखो एम एन को सी एल टू, चार एन ए सी एल में दो C L two consume, M N C L two बन गया, N A plus H S O four minus से N H S O four बना लिया, एच प्लस इसका एच टू ओ बना लिया, बचा कौन, दो क्लोरीन, तो बन गया सी एल टू। यही देखना है बच्चा लोग, यही आपको समझना है। के एम एन ओ फोर के साथ भी सेम लाइन, के सी एल बनाओ, M N C L two बनाओ, मतलब जो आपको मेटल दिख जाए, ठीक है, उनको बना दो, वाटर बना दो और सी एल टू अलग कर दो, यही करना है। देखो लिखा भी इसीलिए मैंने, मैन्युफैक्चर ऑफ क्लोरीन, ये है डेकॉन्स प्रोसेस, हो सकता है आ भी जाए। एच सी एल और ओ टू को जब रिएक्ट कराओगे कॉपर क्लोराइड 773 केल्विन के प्रेजेंस में, तब क्या बनेगा भैया, क्लोरीन और वाटर अलग अलग हो जाएँगे, मतलब हाइड्रोजन खुद ऑक्सीजन से रिएक्ट करके क्लोरीन को बिल्कुल अलग कर देगा। और इलेक्ट्रोलिसिस तो याद ही है, NaCl का इलेक्ट्रोलिसिस करने पे भैया क्लोरीन आपको मिल जाएगा कहाँ पे, एनोड पे। Na plus और H plus में कंपटीशन होता है, जिसमें H plus जीत जाता है और H कहाँ डिपॉजिट हो जाता है, कैथोड पे। मुझे कैथोड से क्या लेना देना, मुझे तो मतलब है किससे, किससे, किससे भाई, अरे मेन मुद्दे से, क्लोरीन से। क्लोरीन का colour greenish yellow, pungent suffocating odour, सांस लेने में तकलीफ नहीं, खतरनाक तकलीफ हो सकती है। मुद्दा यह है क्लोरीन मेटल से रिएक्ट करके मेटल क्लोराइड, नॉन मेटल से रिएक्ट करके नॉन मेटल क्लोराइड बना लेता है। यहां पर भी डिस्प्लेसमेंट वाली चांसेस हो सकती हैं, लेकिन अब डिपेंड करता है कि क्लोरीन के सामने आया कौन। जैसे सल्फर आया डिस्प्लेस कर देगा, हाइड्रोजन आया डिस्प्लेस कर देगा, मतलब सॉरी कार्बन आया डिस्प्लेस कर देगा। इसी तरह से वो प्रोडक्ट बनाता है। और अगर आप मान लो एमोनिया से रिएक्ट करते हो, ये थोड़ा सा इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो तरह के रिएक्शन है। एमोनिया ज्यादा, याद रख लेना, एमोनिया ज्यादा तो एमोनिया भारी मतलब एमोनियम क्लोराइड और नाइट्रोजन। एमोनिया कमजोर मतलब अब एमोनिया का असर नहीं दिखेगा, तो नाइट्रोजन क्लोराइड और HCl अलग अलग। यही टर्म मैंने नोट्स में अलग अलग तरीके समझाए हैं, बट आप देख लेना। मान लो क्लोरीन लिया, NaOH से रिएक्ट करा रहे हो, एक बार कोल्ड और डाइल्यूट है, एक बार हॉट और कंसंट्रेटेड है। क्या चीज कॉमन बनेंगे दोनों में? दोनों में NaCl और H2O common बनेंगे, बट अगर कंसंट्रेटेड है तो NaClO3 मतलब ज्यादा ऑक्सीजन, और अगर डाइल्यूट है तो ऑक्सीजन कम हो जाएगा, NaClO बनेगा। दो कॉमन है, एक डिफरेंट है, दो कॉमन है और एक डिफरेंट है। वैसे ही कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को अगर मान लो भाई आप Cl2 से रिएक्ट कराओगे तो कैल्शियम डाई ऑक्सीक्लोराइड बनेगा और कैल्शियम क्लोराइड और वाटर। इतना आपको याद रखना है। ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला प्लीज याद रख लेना भाई, पूरा कंपाउंड में एक फॉर्मूले बना दिया है ब्लीचिंग पाउडर। अब मान लो मीथेन को आप ना क्लोरीन से रिएक्ट करा रहे हो, तो एक वो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन याद है, अगर हेलोअल्केन हेलोएल्कीन पड़ा वही सेम नियम चिपका देना। लेकिन अगर मान लो आपने एल्कीन ले लिया तो सारे बच्चों को याद होगा एडिशन रिएक्शन होता था, मतलब एक इधर क्लोरीन और एक इधर क्लोरीन, तो यानी C two H four C L two होता था एडिशन रिएक्शन। ठीक है, अब नेक्स्ट मुद्दा, chlorine also oxidise some element. सही बात है भाई, जैसे F E S O four को F E two S O, हो क्या रहा पता है, एफ ई का यहाँ पे ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री हो जा रहा है। N A two S O three से N A two S O four बनाने से फायदा क्या है, सल्फर का ऑक्सीडेशन बढ़ जा रहा है। एस ओ टू से एस ओ फोर मतलब S two S O four बनाने से फायदा क्या है, सल्फर का ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ जा रहा है। आई टू से एच आई ओ थ्री बनाने के पीछे क्या इंटेंशन है भाई, आयोडीन का ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ जा रहा है। ठीक है, तो ये थोड़े थोड़े इंपॉर्टेंट टर्म है जो शायद आपके काम आ जाएंगे, देखोगे अगर सही से तो। Chlorine as a powerful bleaching agent में बिहेव करता है, कैसे?
C L two H two से रिएक्ट करके एच सी एल बना और नेसेंट ऑक्सीजन अलग। यही नेसेंट ऑक्सीजन ना जो कलर्ड कंपोनेंट होते हैं ना उनके ऑक्सीजन को खुद खींच लेता है और कलर्ड से उसको क्या बना देता है, कलरलेस, मतलब जो दाग धब्बे लगे होते हैं सब गायब हो जाते हैं ब्लीच लगाने से। अब आता है एच सी एल, तो एच सी एल बनेगा कैसे, एक तो याद होगा सबको, ठीक है, एन ए सी एल और एच टू एस ओ फोर वाला याद है किसी को? तो एन ए सी एल ना एन ए प्लस और सी एल माइनस में टूट गया मान लो, भाई ये टूटा एन ए प्लस और सी एल माइनस, ठीक है, और ये तो टूटा एच प्लस और H S O four minus, तो एच प्लस और सी एल माइनस बन गया एच सी एल, और ये एन ए प्लस और H S O four minus बन गया N A H S O four. ये भी एक प्रोडक्ट है, आपके लिए हेल्पफुल है। अगर मान लो आप एच सी एल को ना वाटर में रिएक्ट कराओ, रिएक्ट क्या पानी में डुबा दो बस, तो हाइड्रोनियम आयन एक रिलीज होगा। इससे पता चलता है कि उनकी बेसिसिटी क्या है, one, basicity of an acid. और अगर आपको ये चेक करना है कि एच सी एल ही है तो अमोनिया से पास करा दो, डेंस वाइट फ्यूम बनने लगेगा। एक्वा रीजिया बनाने का शौक है, ताला वाला तोड़ने का शौक है, तो तीन, अ, लीटर एच सी एल ले लो, एक लीटर एच एन ओ थ्री ले लो, लीटर में लो ज़्यादा सही है, या एम एल में ले लो, तीन एम एल और एक एम एल मिला दो, एक्वा रीजिया बन के तैयार। एक्वा रीजिया में मेन जो कारीगर है उसमें वो है नेसेंट क्लोरीन, पूरा तहस नहस कर देगा, सबसे रिएक्ट कर सकता है, ठीक है। अब अगर मान लो आप मेटल कार्बोनेट या बाई कार्बोनेट या सल्फाइट में एसिड ले आओ तो क्या होगा? ट्रिक क्या याद रखना है कि मेटल कार्बोनेट भैया एन ए टू ओ और सी ओ टू में बनता है, ठीक है। तो एन ए टू ओ तो बेस है, एसिड से रिएक्ट किया, सॉल्ट एंड वाटर बना लिया और सी ओ टू अलग से निकल गया। वैसे N A H C O three किससे बना हुआ है, एन ए ओ एच और सी ओ टू। तो भैया अगर एन ए ओ एच तो बेस है, एच सी एल से रिएक्ट करा दो, एन ए सी एल और एच टू बन गया, सी ओ टू अलग निकल गया। वैसे सेम लाइन भाई, N A two S O three किससे बना है, एन ए टू ओ और एस ओ टू। तो जब ये मिलेंगे तो क्या बनेगा, N A C L H two O और एस ओ टू। आसान है, टफ नहीं है, आपको ट्राई करना है, कोशिश करते रहना है, ठीक है। अब ये रूल मैंने लिखवाया है, नोट्स में आपको मिल जाएगा भाई, परेशान मत होना। अब आता है ना ऑक्सो एसिड ऑफ हेलोजन। तो देखो ऑक्सो एसिड ऑफ हेलोजन बहुत सारे हैं, जैसे H O X, H X O two, H X O three, H x O four, ये सारे हैं, ठीक है। तो आप इनके स्ट्रक्चर बनाना बस खाली सीख लो। मेरा ज्ञान, ज्ञान क्या है कि ये एच सी एल ओ का स्ट्रक्चर याद रख लो। H C L O two आ गया ना, तो ये बनाना है, साथ ही साथ क्लोरीन डबल बॉन्ड एक और ऑक्सीजन से जोड़ लेगा। H C L O three आ गया तो ये बनाना है, कंपलसरी है, साथ ही साथ दो ऑक्सीजन को क्लोरीन जोड़ लेगा। कौन जोड़ेगा? क्लोरीन। अब ऑक्सीजन नहीं जोड़ेगा, ठीक है। H C L O four आ गया तो मैंने क्या कहा भाई, अभी जो कहा है वही याद रखना है। क्या कहा मैंने? कहा बस भैया ये इतना बना लेना है और साथ ही साथ तीनों ऑक्सीजन को क्लोरीन जोड़ लेगा, खत्म बात।
तो अब इसके बाद इंटर हैलोजन कंपाउंड आता है। देखो भाई इंटर हैलोजन कंपाउंड होता क्या है? इंटर हैलोजन कंपाउंड साफ साफ ये कहता है कि अगर दो अलग अलग तरह के कंपोनेंट इसमें मिल जाएं तो वो कहलाएगा इंटर हैलोजन कंपाउंड। मैं खुद बोल रहा हूं, लार्ज साइज हैलोजन को एक्स से डिनोट करो, स्मॉल साइज को एक्स डैश से। देखो इक्वल वॉल्यूम मान लो क्लोरीन और फ्लोरीन का आपने ले लिया ना तो बनेगा सी एल एफ, लेकिन अगर फ्लोरीन एक्सेस हो गया ना तो बन जाएगा सी एल एफ थ्री। अगर मान लो ऐसे ही सेम लाइन आई टू और सी एल टू का इक्विमोलर है तो आई सी एल, ज्यादा हो गया तो I C L three. Same line bromine और फ्लोरीन को मिला रहे हो तो बी आर एफ थ्री बन जाएगा, और अगर कहीं गलती से आपने फ्लोरीन एक्सेस ले लिया तो बी आर एफ फाइव भी बन सकता है। तो ये तरीके हैं, तरकीब हैं, याद रखोगे भाई भला हो जाएगा। अब एक टर्म हाइड्रोलिसिस मान लो मैं करना चाह रहा हूं, तो हाइड्रोलिसिस आप ना इंटरहैलोजन का करोगे, याद रखना जो एक्स डैश है ना स्मॉल साइज वाला, ये हमेशा एच प्लस से जुड़ेगा और लार्ज साइज वाला हमेशा इससे जुड़ेगा। मेरा जो कहना है वो आपको याद रखना है, जितने अमाउंट में एक्स डैश दिखेंगे, बस यही याद रखना, जितने अमाउंट में एक्स डैश दिखेंगे उतने amount of H plus available होने चाहिए कम से कम। जैसे, अ, आपको दिख रहा है ना तीन हैलोजन है तो टू एच टू ले लो, चार हाइड्रोजन में से तीन यहां कंज्यूम हो जाएगा, बाकी बचा हुआ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को इसके साथ जोड़ देना। कुछ नया किया क्या मैंने? कुछ नहीं किया, सेम से बस खाली कॉपी मार दिया। जैसे एक्स फाइव डैश है ना, मैं बोल रहा हूँ तीन हाइड्रोजन ले लो, थ्री एच टू ओ, तो मतलब पांच हाइड्रोजन पांच एच प्लस तो एक्स से कंज्यूम हो गया, बचा कौन? एक हाइड्रोजन और कितने ऑक्सीजन? तीन ऑक्सीजन, और एक्स इससे जुड़ेगा एच एक्स ओ थ्री बन जाएगा। यही हमें याद रखना है, हमारे काम आने वाला है ये। अब स्ट्रक्चर मान लो आप भैया ब्रोमीन ट्राइफ्लोराइड का बनाना चाहो तो कैसे बनाओगे? यही। अब कई लोग कह रहे होंगे सर ये चोटी क्या बना दी, अरे भैया ये दो लोन पेयर हैं, क्योंकि ब्रोमीन के पास होते हैं टोटल सेवन इलेक्ट्रॉन, सेवन में से भैया तीन शेयर हुए, चार अभी बचे हुए हैं, तो वो दो लोन पेयर बना लेते हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखो बच्चों आता है नोबल गैस। मैं खुद बोल रहा हूं नोबल गैस के बारे में, हिना नीना और करीना एक्स रॉक्स रहती, ये उनका निमोनिक्स है, वो आप याद रख लो। N S two N P six इनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट किस केस में भाई? एक्सेप्ट इन केस ऑफ, एक मिनट भाई, हाँ, एक्सेप्ट इन केस ऑफ किस केस में? हीलियम। तो ये अगर आपको याद है, atomic radius top to bottom में बढ़ेगा, आयनाइजेशन एंथैल्पी टॉप टू बॉटम में घटेगा, सारे नोबल गैसेस की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी भाई पॉजिटिव होती है, सारे नोबल गैसेस मोनोएटॉमिक होते हैं, कलरलेस होते हैं, ओडरलेस होते हैं, टेस्टलेस होते हैं, low melting boiling point top to bottom में थोड़ा बढ़ता हुआ दिखेगा, लेकिन लो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट क्यों होती है? कारण इनका है लंदन डिस्पर्जन फोर्स।
ठीक है। फिर पहले के टाइम में ये कहा जाता था कि नोबल गैसेस भैया किसी से रिएक्ट नहीं होते, बट एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था नील बार्टलेट, उन्होंने कहा गलत, ऐसा नहीं हो सकता है, हो सकता है कि नोबल गैसेस भी रिएक्ट करें, क्योंकि हमने देखा O2 और जेनॉन इन दोनों की जो आयनाइजेशन एंथैल्पी थी वो नियरली क्या थी भैया, सेम। जैसे ही ये ऑब्जर्वेशन हुआ लोगों का दिमाग फट गया, क्योंकि O2 PtF6 से रिएक्ट कर गया लेकिन नियॉन अभी नहीं किया। तो उन्होंने कहा जब ये रिएक्ट कर रहा है तो ये क्यों नहीं, मेहनत किया और पता चला रिएक्ट तो हो गया, बन गया क्या XCPTF6। इससे एक चीज समझ में आया कि नोबल गैसेस भी भाई रिएक्ट करते हैं। तो कुछ और प्रोडक्ट भी बने, जैसे क्रिप्टॉन बना लिया, क्रिप्टॉन डाइफ्लोराइड, रेडॉन बना लिया, रेडॉन डाइफ्लोराइड, इस तरह के प्रोडक्ट भी बनते चले गए। क्योंकि जेनॉन और फ्लोरीन रिएक्ट करके बहुत सारे कंपाउंड बनाते हैं, तो याद भी रख लो भाई कौन कौन से कंपाउंड बनाते हैं। तो मैं आपको खुद बता रहा हूं, वो बनाते हैं XCF2, वो बनाते हैं XCF4, वो बनाते हैं XCF6, वो बनाते हैं XCO2F2, वो बनाते हैं XCOF4। सब कैसे बनाते हैं ध्यान देना। मैंने क्या कहा, अगर जेनॉन एक्सेस है तो XCF2 बन जाएगा, जेनॉन और फ्लोरीन का one is to five ratio है, XCF4 बन जाएगा। जेनॉन और फ्लोरीन में वन इज टू ट्वेंटी का रेशियो है, XCF6 बन जाएंगे। फिर जेनॉन फ्लोराइड मतलब टेट्राफ्लोराइड को अगर O2F2 से रिएक्ट करोगे तब भी XCF6 बन जाएगा। अगर जेनॉन फ्लोराइड का कंप्लीट हाइड्रोलिसिस कराना चाहते हो, वाटर से कराओगे, याद रखना पूरा HF एक तरफ, XC एक तरफ, O2 एक तरफ बनेगा। XCF4 का कराओगे, XC पूरा अलग, HF अलग, XCO3 और O2 बन जाएगा। मतलब XC और HF तो बन रहा है सब में, ठीक है। XCF6 का कराओगे तो XCO3 और HF बन जाएगा। ये पूरा हाइड्रोलिसिस है। लेकिन पार्शियल कराओगे तो याद रखना कुछ कुछ हिस्से के, मतलब जितने मान लो दो वाटर हैं तो टू एच एफ बन जाएगा, चार वाटर हैं तो चार एच एफ बन जाएगा। इस तरीके से हाइड्रोलिसिस होता है। अब आया स्ट्रक्चर, खुद सजेस्ट कर रहा हूं बच्चों, इनका क्या इंपॉर्टेंट है, इनका इंपॉर्टेंट है स्ट्रक्चर के साथ साथ शेप और हाइब्रिडाइजेशन। XCF2 का शेप लीनियर और हाइब्रिडाइजेशन sp3d होता है। XCF4 का स्क्वायर प्लानर और हाइब्रिडाइजेशन sp3d होता है। देख ही रहा है भाई, तो देख लिया तो क्या दिक्कत है, पढ़ लेना। बट प्लीज बच्चों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद भी आप एक बार जो मैंने आपको नोट्स दिया उसको भी देख लेना, वो इफेक्टिव है, मुझे पता है आपका सारा टॉपिक उससे तैयार हो जाएगा। Thank you बच्चों, वीडियो देख लिए हो तो तैयार करो अच्छे से नोट्स, और होपफुली आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। अगर आपको जितने मैंने नोट्स दिए उन पे आप अच्छे से रिवीजन कर रहे हो, डेफिनेटली आप फुल मार्क्स पाने वाले हो यार, मुझे आपके ऊपर भरोसा है। Thank you बच्चों।